हेलो स्टूडेंट, तो आज स्टार्ट करने जा रहे हैं हम लोग KTS batch lecture number one और हम लोग कवर करेंगे KINEMATICS. तो आज क्या क्या करने वाले हैं पहले मैं उसका एक आपको रिव्यू दे दूं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे थ्योरी पार्ट। बहुत से बच्चे थ्योरी में परेशान थे। थ्योरी के साथ साथ मैं आपको कंसेप्ट भी बताऊंगा, ठीक है ना। कंसेप्ट के बाद टिप्स एंड ट्रिक्स जो मैंने बोली थी वो मैं इसमें भी बताऊंगा और हाईलाइटेड आपको मार्क करके दूंगा जो आपको KTS BATCH में दिख जाएगी, ठीक है ना, आपके कोर्स के अंदर। साथ साथ में आ, बहुत Important चीज़ है, Important Concepts, ठीक है ना, यानी कि वो प्रॉब्लम्स जिनका आने का चांस सबसे ज़्यादा है वो मैं लेक्चर में आज आपको साथ साथ बताऊंगा। लास्ट में हम लोग देखेंगे PYQs। तो देखा जाए तो पूरा पावर पैक लेक्चर है, ठीक है ना। हर चीज़ इसके अंदर कवर हो रही है, थ्योरी भी हो रही है, कंसेप्ट भी हो रहे हैं, प्रॉब्लम्स भी हो रहे हैं, टिप्स एंड ट्रिक्स भी हो रहे हैं, PYQs भी हो रहे हैं, Important भी पता चल रहे हैं। अब क्या करना है आपको, लेक्चर देखने के बाद घर पे आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, डेढ़ से दो घंटा, ठीक है ना। क्या क्या प्रैक्टिस करना है, सबसे पहले आपने लेक्चर जो भी मैं कराऊंगा उसको गो थ्रू कर लेना है पीडीएफ से, पीडीएफ आपके KTS BATCH में मिलेगी। फिर आपने फॉर्मूला शीट देखनी है, फिर आपने हाईलाइटेड टिप्स एंड ट्रिक्स देखने हैं। वैसे तो सारे ही देखने पर हाईलाइटेड वाले भूलने नहीं है, ठीक है ना। कई बच्चे कहेंगे हाईलाइटेड ही देख लेते हैं सर, नहीं, सारे देखने हैं, हाईलाइटेड वाले स्पेशल है, ठीक है ना। फिर आपको जो Important क्वेश्चंस मैं मार्क कराऊंगा टेस्ट सीरीज, देखो टेस्ट सीरीज जो है वो 50 क्वेश्चन वाली है, उसके अंदर खासियत है मैच द कॉलम जो लेटेस्ट पैटर्न वाले हैं। देखो कैसे मैच द कॉलम हमारी पावर बनेंगे, आज के लेक्चर में बताऊंगा। फिर आपको जब घर पे प्रैक्टिस करने को दूंगा तो देखो एक मैच द कॉलम में मेरे चार प्रॉब्लम एक साथ कवर होते हैं और उसके करने की प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छी हो जाती है। तो यही हमारी मेन खासियत रहेगी। तो वो मैं आपको Important मार्क करा के दूंगा, साथ साथ में कुछ क्वेश्चंस मार्क करके दूंगा, वो आपने कंसेप्चुअल और एडवांस टेस्ट ऑफ KINEMATICS से प्रैक्टिस करना है, ठीक है ना। देन फिर बस लास्ट काम, आपको प्रैक्टिस शीट से प्रॉब्लम प्रैक्टिस कर लेने, आपका KINEMATICS A to Z perfect, ठीक है ना। तो इतना सा काम आपको करना है। तो मैं स्टार्ट कर रहा हूं लेक्चर KINEMATICS का। सबसे पहले हम कवर करना स्टार्ट करेंगे बेसिक थ्योरी, ठीक है ना। फिर मैं सिखाऊंगा कंसेप्ट वाला पार्ट। तो जैसे थ्योरी के अंदर आता है, ये मैंने लेक्चर्स में भी कराया हुआ है, ज़्यादातर बच्चे जानते भी होंगे, ठीक है ना। तो एक बार रिविजन के लिए मैंने इसको रखा है। तो अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में घूम रही है तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन बनता है डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस, ठीक है ना। तो डिस्प्लेसमेंट तो यार होता है इनिशियल से फाइनल के बीच का ये डायरेक्ट गैप, कॉर्ड की लेंथ, ठीक है ना। इसको आप इस राइट एंगल ट्रायंगल से निकाल सकते हो, बट एग्जाम में कौन निकालता है, वहां थोड़ा ना बैठेंगे रिसर्च करने, तो आप इसको डायरेक्ट ध्यान रख सकते हो। फ्लो में रहना चाहिए। इसका formula two R sine theta by two कैसे आता है, यहां से परपेंडिकुलर डाला, एक अपने पास राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, वहां से हमने साइन थीटा बाई टू की आइडेंटिटी लगा ली, सिंपल। तो डिस्प्लेसमेंट हो गया two R sine theta by two.
और डिस्टेंस ये पूरी आर्क लेंथ होती है, ठीक है ना। तो आर्क लेंथ कैसे निकालते हैं, theta equals to arc by radius से। तो डिस्टेंस की वैल्यू हो गई थीटा आर। बहुत सिंपल है, पर मैंने बोला हर चीज़ मैं कराऊंगा, ठीक है ना। तो सिंपल भी होगी, कंसेप्ट भी होंगे, पेशेंस के साथ सबको सीखना है, तभी Physics में अच्छे नंबर आएंगे, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस का कंसेप्ट बहुत सिंपल है और आना मतलब, अ, काफ़ी बार आया हुआ है, इसलिए मैंने इसको रखा था। अब इसके बाद जो मोस्ट कॉमन कंसेप्ट है जिससे प्रॉब्लम आ जाता है, 2019 में आया था, ठीक है ना, एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड का कंसेप्ट Important कंसेप्ट है, आगे जहां प्रॉब्लम आएगा मैं मार्क कर दूंगा Important. तो एवरेज स्पीड, अ, हम लोग निकालते हैं total distance by total time. इसके दो स्पेशल केसेस, एक तो इक्वल पार्ट, मतलब बॉडी ने अपनी जर्नी को इक्वल पार्ट्स यानी इक्वल डिस्टेंसेस में ब्रेक किया। जब आप इसका प्रॉब्लम लगाओगे, ठीक है ना, अभी मैं लगा के दिखाऊंगा, तो डायग्राम मस्ट है। डायग्राम बना के प्रॉब्लम लगाना, आपका प्रॉब्लम बहुत आसानी से होगा, ठीक है ना, मैं सिखाऊंगा आगे। तो अगर बॉडी ने अपनी जर्नी को इक्वल पार्ट में ब्रेक किया तो एवरेज स्पीड हार्मोनिक मीन के बराबर होती है। कई बार कंसेप्चुअल में भी पूछ लेते हैं। तो ये जो रिजल्ट आप देख रहे हैं, इस रिजल्ट को हम बोलते हैं हार्मोनिक मीन, ठीक है, एच एम। फॉर्मूला है N by one by V one plus one by V two and up to so on. बहुत ही सिंपल और लेक्चर्स में आप पढ़ते ही हो इसको। अगर बॉडी ने अपनी जर्नी को इक्वल इंटरवल में ब्रेक कर रखा है तो फॉर्मूला है अरिथमेटिक मीन का, यानी जितनी स्पीड है सबका सम किया, डिवाइडेड बाय एन कर दिया, हमारे पास एवरेज स्पीड आ गई, ठीक है ना। तो ये हुआ अरिथमेटिक मीन शॉर्टकट में। अब इसी के साथ साथ आगे फॉर्मूले बताऊंगा, पहले कंसेप्ट। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर एवरेज वेलोसिटी कब कैसे निकालें या एवरेज एक्सेलरेशन कैसे निकालें। तो एवरेज वेलोसिटी और एवरेज एक्सेलरेशन के दो, दो नहीं तीन तरीके हैं, तीनों मैं बताता हूँ। तो ये मेरी तरफ से कंसेप्ट है, ध्यान से सीखना। तो अगर आप एवरेज वेलोसिटी निकालना चाहते हो, ऑब्वियसली न्यूमेरिकली बनता है, ठीक है ना। तो एवरेज वेलोसिटी निकालने के जो तीन मेथड्स हैं <clears throat> वो इस बात पे डिपेंड करते हैं डेटा क्या दे रखा है। बहुत ध्यान से सुनना। अगर पोजीशन टाइम इक्वेशन दे रखी है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान से सुन गए, कंफ्यूजन खत्म, एग्जाम में हौच पौच नहीं होगे। बहुत से बच्चे के हमें एग्जाम में समझ ही नहीं आता हम क्या लगाएं, क्योंकि कंसेप्ट ही नहीं पता होता आपको, तो ध्यान से सुनना है। तो एग्जाम में प्रॉब्लम इसलिए भी नहीं लगते, हम थ्योरी थ्योरी पढ़ते चले जाते हैं, एक्चुअली में प्रॉब्लम कैसे लगने उस चीज़ की साइंस को नहीं समझते, वो चीज़ समझनी ज़रूरी है। तो एवरेज वेलोसिटी अगर आप निकालना चाहते हो तो देखो आपको पोजीशन टाइम इक्वेशन दे रखी है या वेलोसिटी टाइम इक्वेशन दे रखी है, ठीक है, या फिर आपको वेलोसिटी और टाइम का, ठीक है ना, ग्राफ दे रखा है। मतलब ग्राफिकली भी आप एवरेज वेलोसिटी निकाल सकते हो। तो इन तीन जगह पे कैसे निकालते हैं? अगर पोजीशन टाइम इक्वेशन दे रखी है तो आप यूज करेंगे वेलोसिटी की डेफिनेशन कि वेलोसिटी होती है change in position by change in time. मैं इसको जनरलाइज वे में लिख रहा हूँ, वेक्टर फॉर्म में लिख रहा हूँ, ठीक है ना, तो delta r by delta t. तो आप इस तरीके से करके एवरेज वेलोसिटी निकालोगे। बहुत ध्यान से सुनना है, जब भी पोजीशन दे रखा है तो change in position by change in time करके एवरेज वेलोसिटी आएगी। नेक्स्ट, अगर वेलोसिटी टाइम की इक्वेशन गिवन है, <coughs> जैसे मान लो इक्वेशन दे रखी है v बराबर टू प्लस टी, ठीक है ना, यहाँ v बराबर टी स्क्वायर प्लस समथिंग, तो ये हुई वेलोसिटी टाइम की इक्वेशन। तो अगर आपको वेलोसिटी टाइम की इक्वेशन दे रखी है तो आप यूज करेंगे कैलकुलस मेथड, जो कि कहता है integral v d t by integral d t. तो मेथड ध्यान रखना है आपको, और जहां से जहां तक के बीच में पूछी गई है वो लिमिट डाल करके हम इंटीग्रेट कर देंगे। तो एवरेज वेलोसिटी निकालना इंटीग्रेशन से तब लगाना है जब वेलोसिटी की इक्वेशन गिवन हो, बल्कि जनरलाइज ही कर देते हैं किसी भी चीज़, अब देखो बिल्कुल जनरलाइज होने जा रहा है, किसी भी चीज़ की एवरेज वैल्यू इंटीग्रेशन से तब निकाली जाती है जब उसकी इक्वेशन गिवन हो। आपको हो गया मतलब अगर आपको एक्सेलरेशन की इक्वेशन गिवन है और एक्सेलरेशन की एवरेज वैल्यू निकालनी है इंटीग्रेशन, अगर आपको फोर्स की इक्वेशन गिवन है, फोर्स की एवरेज वैल्यू निकालनी है इंटीग्रेशन। तो जब जिस चीज़ की इक्वेशन गिवन हो और उसी चीज़ की एवरेज वैल्यू निकालनी हो इंटीग्रेशन। हो गया ना कंसेप्ट क्लियर। सिमिलरली अगर आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा है, ठीक है ना, तो कैसे निकालेंगे? तो एवरेज वेलोसिटी हो जाएगी, कुछ नहीं, सेम यही इंटीग्रल वी डी टी मतलब area of V T graph, ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल टाइम। तो ये तीन मेथड हुए आपके एवरेज वेलोसिटी निकालने के। सिमिलरली अगला कंसेप्ट मैं आपको दूंगा जो आप खुद ही बता दोगे, एवरेज एक्सेलरेशन। तो एवरेज एक्सेलरेशन अगर आप निकालना चाहते हैं तो अब आप खुद बताओ तीन मेथड कौन कौन से हुए, या तो वेलोसिटी की इक्वेशन गिवन है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना, या एक्सेलरेशन की इक्वेशन गिवन है, या एटी ग्राफ गिवन है, क्या अप्रोच रहेगी हमारी, ठीक है ना। तो अगर हमें वीटी इक्वेशन गिवन है तो हम यूज करेंगे डेफिनेशन कि एक्सेलरेशन होता है change in velocity by change in time, और इधर से जो एक्सेलरेशन आएगा वो एवरेज एक्सेलरेशन होगा। अगर ए टी की इक्वेशन गिवन है, ठीक है ना, तो आप क्या करेंगे इंटीग्रेशन, तो एक्सेलरेशन की एवरेज वैल्यू बाहर लगा दो आप, integral A D T, A D T divided by integral D T. और अगर आपको ए टी ग्राफ गिवन है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे एवरेज एक्सेलरेशन निकालने के लिए बस इसका area, area of A T graph, ठीक है, divided by टोटल टाइम। तो आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे ना, यही चीज़ें बार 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 आपके सामने आती जाएंगी और आखिरी लेक्चर तक पहुंच करके आपकी Physics परफेक्ट हो जाएगी। तो ये था मेरी तरफ से कंसेप्ट और ये थे सिंपल से फॉर्मूले। अब यहाँ पर आप चेक करो, मैंने दो तीन पॉइंट्स और दे रखे हैं, ठीक है ना। Velocity of mid point in accelerated motion बहुत ही सिंपल ट्रिक है। तो अगर कोई गाड़ी जा रही है, ठीक है ना, उसका इंजन, अब गाड़ी ऑब्वियसली एक्सेलरेट करते हुए जा रही है, तो शुरू शुरू में उसकी वेलोसिटी u थी, जब पूरी पार होगी तो वेलोसिटी v है, तो बताओ मिड पॉइंट की वेलोसिटी कितनी होगी। तो ये हुई मिड पॉइंट थ्योरम, डायरेक्ट आप इसको यूज कर सकते हैं under root u square plus v square by two, ठीक है ना। अब बहुत ही बेसिक बात, बहुत ही बेसिक फॉर्मूला, कई बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, सर इक्वेशन ऑफ मोशन कब यूज करेंगे, तो जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है, ठीक है ना, जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है तो आप इक्वेशन ऑफ मोशन यूज कर सकते हैं। एक्सेलरेशन अगर वेरिएबल है तो आपको इंटीग्रेशन ही लगाना पड़ेगा। तो ये था फर्स्ट बेसिक फॉर्मूला और कंसेप्ट का सेक्शन। अब मैं इन पे बेस्ड, सारे एक साथ नहीं, नहीं तो बोर हो जाएंगे, ठीक है ना। अब मैं इन पे बेस्ड आपको प्रॉब्लम्स करा रहा हूं, फिर उसमें मार्क कराऊंगा कौन से इंपॉर्टेंट है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रॉब्लम आ रहा है, और किसी भी प्रॉब्लम को जब आप Physics के करो, ठीक है ना, अगर फॉर्मूला बेस्ड है डायरेक्ट तो, तो कोई इशू नहीं है, बट अगर फॉर्मूला बेस्ड नहीं है तो डायग्राम बनाओ फिर उसको करो। हम प्रॉब्लम 45 सेकंड से 1 मिनट के अंदर बहुत ईजिली कर सकते हैं अगर हमारी कंसेप्ट सही है। जैसे इसको देखो, ये कह रहा है a body is moving along the circumference of the circle of radius r। फटाक से हमने सर्कल बनाया आर रेडियस का, ठीक है। अब बॉडी सर्कमफ्रेंस के अलॉन्ग मूव कर रही है and completes half of the revolution. तो हमने बॉडी को यहां से चलाया और आधा रेवोल्यूशन यहां पर कंप्लीट करा दिया, ठीक है। Then the ratio of displacement to distance. अब डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस का रेशियो बताना है ना, बहुत सिंपल है। तो ये नहीं कि हम बहुत हाई लेवल लेकर के चल रहे हैं, बिल्कुल टू द पॉइंट जो नीट लेवल है वही लेते हुए चल रहे हैं, धीरे धीरे लेवल उठाएंगे, ओके। तो अब डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, इनिशियल और फाइनल के बीच का डायरेक्ट गैप, ठीक है ना। तो यहां पर आप बिना किसी फॉर्मूले के डायरेक्ट निकाल सकते हो, ये फाइनल पोजीशन, ये इनिशियल पोजीशन, ये डायरेक्ट गैप। तो ये हुआ डिस्प्लेसमेंट टू आर के बराबर। और यहां से लेकर के यहां तक की ये पूरी पाथ लेंथ, ये हमारे पास हो गई डिस्टेंस, और इस डिस्टेंस की वैल्यू हमारे पास आ गई कितनी, half of the circumference which is pi r. अब आपको रेशियो देना है, तो ये रेशियो आप बड़े इजीली निकाल सकते हो, दोनों को डिवाइड करके ले लो, two r by pi r, और यहां से आर आर गया, आंसर आ गया टू बाय पाई। टिक करो, चार नंबर लो और आगे चलो। तो राइट आंसर हो गया हमारा थर्ड वाला करेक्ट। सिंपल था, समझ आ गया होगा, कोई इसमें किसी को इशू नहीं होना चाहिए। प्रॉब्लम मैं लगा रहा हूं तो साथ साथ आप भी करते जाओ, आपकी प्रैक्टिस होगी, ठीक है ना। बातें करने से तो बढ़िया प्रॉब्लम करो। नेक्स्ट, अब ये जो प्रॉब्लम है, फिर से मैं इसके अंदर एक कंसेप्ट बताऊंगा, ध्यान से सुनना है।
तो प्रॉब्लम ये कह रहा है for a body moving with uniform acceleration, मतलब बॉडी का एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है, तो बॉडी का एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, तो ये ध्यान रखना, कोई बच्चा अगर, अ, बहुत ज़्यादा Physics उसको पसंद नहीं है, ठीक है ना, तो मैंने यही बोला था अगर उसको Physics बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है तो भी मेरे साथ चल करके वो आराम से कवर कर सकता है। तो हर लेवल का प्रॉब्लम है, हम लोग परफेक्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं नीट की, बिल्कुल वैसी ही करा रहा हूँ जैसी फेज़ वन में थी। तो अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है ना, initial and final velocities in time interval t are u and v, ठीक है ना, इनिशियल वेलोसिटी u है, फाइनल वेलोसिटी v है, then average velocity in the time interval, तो हमें निकालनी है एवरेज वेलोसिटी। अब आप यहां पर सोच रहे होगे सर आपने तो तीन रास्ते बताए थे, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन दे रखी हो, वेलोसिटी की इक्वेशन दे रखी हो, ठीक है ना, और या फिर हमें ग्राफ दे रखा हो, इन तीनों में से तो कुछ भी नहीं दे रखा, उसने तो बस ये बोल रखा है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। इसलिए तो मैंने सवाल शुरू करने से पहले बोला था कंसेप्ट बताऊंगा। तो कंसेप्ट ये है, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है ना, तो अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो एवरेज वेलोसिटी निकालने के लिए आप ये ध्यान रखना, ये सिर्फ और सिर्फ तब यूज कर सकते हो जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। तो आप यूज कर सकते हो sum of initial plus final by two. तो this thing is valid if and only if acceleration is constant, ये ध्यान रखना, अदरवाइज वैलिड नहीं होगी, ठीक है। तो अगर एक्सेलरेशन वेरिएबल होता तो आप क्या करते, तो पहले हम इंटीग्रेट करके वेलोसिटी की इक्वेशन निकालते और फिर वेलोसिटी की इक्वेशन आ गई तो, तो integral v d t by d t करके हम निकाल सकते थे। बट ये प्रॉब्लम थोड़ा सा एडवांस्ड लेवल का हो जाता है, इतना दो दो बार इंटीग्रेशन नहीं करवाता नीट का एग्जाम, ठीक है ना, तो इसलिए टेंशन फ्री रहो, इसको करो। अब आंसर तो आ नहीं रहा, तो आंसर लाने के लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों में से किसी एक की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। कहाँ से, क्योंकि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो हम इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करते हैं v equals to u plus a t, और इसको उठा करके यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो एवरेज वेलोसिटी मेरे पास आ गई u plus u plus a t, और आप देखो कितना आसानी से हमारे पास रिजल्ट आ गया है u plus half a t, और राइट आंसर हमारा हो गया इसके अंदर फोर्थ वाला करेक्ट। तो I think आपको समझ आ गए होंगे। कंसेप्ट भी मैं साथ साथ बताते जा रहा हूं ताकि आपके दिमाग में कोई डाउट ना रहे, नहीं तो बहुत से बच्चे डाउट में रह जाते हैं, अगर ऐसा होता तो, तो ऐसे होता। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रॉब्लम ये दे रखा है, ये आपका एवरेज स्पीड का प्रॉब्लम है, देखते हैं क्या कह रहा है। और एवरेज स्पीड के किसी भी प्रॉब्लम में बिना डायग्राम बनाए मत करना, वरना उलझ जाओगे। तो प्रॉब्लम ये कह रहा है, और तरीका देखना सॉल्व करने का, a body travelling along straight line, तो बॉडी स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रही है, traverse one third of the total distance, तो one third distance d by three ले लिया, with velocity four metre per second, तो यहां चल रहा है फोर मीटर पर सेकेंड से, ठीक है ना। आगे the remaining part of the distance, तुरंत रिमेनिंग पार्ट को हमने इंडिकेट किया, कितना, टू डी बाई थ्री। आगे was covered with velocity two and half, two for half the time and with velocity six for other half, मतलब बॉडी ने अपनी जर्नी को दो इक्वल हाफ में, दो इक्वल टाइम इंटरवल में ब्रेक कर लिया। इस वाले टाइम में वो चल रही है टू मीटर पर सेकंड से और इस वाले टाइम में वो चल रही है सिक्स मीटर पर सेकंड से, ठीक है। अब आप खुद अप्रोच लगा सकते हो। अब देखो हमारे पास अरिथमेटिक मीन, हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला है, पर वो तब लगते हैं जब पार्ट्स या टाइम इक्वल हो, ठीक है ना। अगर इक्वल नहीं है तो हमें एवरेज स्पीड के लिए total distance by total time ही करना पड़ता है और कोई तरीका नहीं है। तो मैं बहुत ध्यान से सीखना, कंसेप्ट सिखा रहा हूँ। हमने फट से देखा यहाँ पर टाइम इंटरवल इक्वल है, तो हम इस पूरे को एक सिंगल इंटरवल में कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ क्योंकि टाइम इक्वल है तो हम अरिथमेटिक मीन वाला फॉर्मूला लगा देते हैं। तो इस पूरे इंटरवल की एवरेज वेलोसिटी या एवरेज स्पीड बोल लो, क्योंकि स्ट्रेट लाइन में चल रहा है तो वेलोसिटी और स्पीड एक ही रहेंगे। तो इसकी एवरेज वेलोसिटी या स्पीड हमारे पास आ जाएगी V two plus V three divided by two. Exam में आपको ये पूरा रायता फैलाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ही मन में करके कैलकुलेट कर दो। तो छः और दो आठ बाय दो यानी फोर मीटर पर सेकेंड। तो फाइनली अब मेरे सामने सिचुएशन ऐसी आ रही है कि डी बाई थ्री डिस्टेंस में बॉडी ने कवर किया फोर मीटर पर सेकंड से, टू डी बाई थ्री का डिस्टेंस बॉडी ने कवर किया फोर मीटर पर सेकंड से। अब मेरे को पूरे की एवरेज स्पीड निकालनी है। अब यहाँ तो फायदा हो गया हमारा, यहाँ भी और यहाँ भी दोनों जगह स्पीड सेम है, तो फिर ओवरऑल एवरेज स्पीड भी फोर ही होगी, हमें फर्दर कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। पर कई बार क्या होता है, दिमाग बंद हो जाता है एग्जाम में, ठीक है ना, हम लगे रहते हैं बिना किसी ऑब्जर्वेशन के, बिना किसी कॉमन सेंस के, ठीक है ना। चलो कोई बात नहीं, मान लो लग गए, अब कैसे निकालें? तो अब क्योंकि इक्वल तो है नहीं, तो total distance by total time, तो टोटल डिस्टेंस हो गया डी, टोटल टाइम। अब आपको यहाँ का टाइम चाहिए, टाइम निकालने का तरीका डिस्टेंस बाय स्पीड, तो इधर का टाइम हो गया डी बाय ट्वेल्व और इधर का टाइम हो गया टू डी बाय ट्वेल्व, ठीक है। अब आप चेक करो, डी डी कट गया, आंसर आ गया twelve by three, final answer आ गया फोर। अब आप अपना माथा पीटोगे, आपको अरे यार पहले ही कर लेते, ठीक है ना। तो यही सारी चीज़ें टाइम बचाती है एग्जाम के अंदर। ऑब्जर्वेशन बड़ी परफेक्ट होनी चाहिए, इसलिए प्रैक्टिस बड़ी स्ट्रांग होनी चाहिए। तो राइट आंसर हो गया हमारा फोर मीटर पर सेकंड के हिसाब से बी वाला। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। देखो इस सेक्शन में क्या इंपॉर्टेंट है, एवरेज स्पीड इंपॉर्टेंट है जो अभी आपने सीखा, और ये जो प्रॉब्लम है ना चेंज इन डायरेक्शन वाले, ये इंपॉर्टेंट है। तो मैं मेंशन कर दूं, this problem is important as well as average speed का ये कंसेप्ट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। तो जिनको इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं आप जरूर घर पे उनको प्रैक्टिस कर लेना, कहां से, टेस्ट सीरीज में जो मैं मार्क कराऊंगा और प्रैक्टिस शीट के अंदर जो होगा, ठीक है। अब इस टाइप के प्रॉब्लम में क्या करना है, इस टाइप या किसी भी टाइप के प्रॉब्लम में करना क्या है, डायग्राम तो बनाना ही बनाना है, फिर हम कंसेप्ट से खेलेंगे। तो देखो body moves with velocity three metre per second due east, तुरंत हमने ईस्ट की तरफ बॉडी को मूव कराया, और इधर की तरफ इसकी वेलोसिटी है 3 मीटर पर सेकेंड। फिर ये बोल रहा है and then turn towards north with the same velocity, north की तरफ मुड़ गया और 3 मीटर पर सेकंड से ही चल रहा है। टोटल टाइम 6 सेकंड हमें दे रखा है। करना क्या है? एक्सेलरेशन ऑफ बॉडी। अब सुनो, एक्सेलरेशन क्या होता है? Change in velocity by change in time. अब यहाँ वेलोसिटी चेंज हुई है या नहीं हुई है? बिल्कुल हुई है, क्योंकि डायरेक्शन चेंज हुआ है, ठीक है ना। अब ऐसे प्रॉब्लम को कैसे करें? बहुत सिंपल तरीका है ऐसे प्रॉब्लम को करने का, वेक्टर का सहारा लो। वेक्टर अपना दुश्मन नहीं है, दोस्त है, ऐसे प्रॉब्लम में बड़ी हेल्प करता है। तो अगर हमें यहाँ एक्सेलरेशन निकालना है, अच्छा कौन सा एक्सेलरेशन? क्योंकि इंटरवल में एक्सेलरेशन पूछा गया, जब भी कोई चीज़ एक इंटरवल में पूछी जाती है वो क्वांटिटी एवरेज होती है, ठीक है ना। तो हम इनडायरेक्टली एवरेज एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं, तो delta v by delta t. अब बस मैंने वेक्टर लगा देने हैं, तो फाइनल वेलोसिटी वेक्टर हो गया three J cap, I think ये तो पता चल ही गया होगा, इतना तो आप समझ आ गया होगा। और initial velocity vector three I cap and time six second. तो एक्सेलरेशन की वैल्यू मेरे पास आ गई half minus I cap plus J cap, ठीक है। अब ध्यान देना इसका मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड हो गया वन बाई टू टाइम्स इधर आ गया रूट टू, यानी one by root two metre per second square. Answer, तो आंसर में one by root two metre per second square towards north west दे रखा है, ऑल ऑफ द अबव दे रखा है, वो ऑब्वियसली ट्रू नहीं होगा, बट ये तो हमने निकाल लिया, बट नॉर्थ वेस्ट तो प्रूव ही नहीं किया। अब वैसे जरूरत नहीं है क्योंकि हमें आंसर मिल गया, एक ही है, टिक करो आगे निकलो, कौन वेरीफाई करे, ठीक है ना। बट फिर भी क्योंकि मैं सिखा रहा हूं तो पूरा ही सिखाऊंगा। अब इसका डायरेक्शन कैसे लें, तो सुनो, ये जो वेक्टर लगे हुए हैं ना, ये जिस डायरेक्शन में इन दोनों का रिजल्टेंट होगा वही एक्सेलरेशन वेक्टर का डायरेक्शन होगा, ध्यान से सीखना। तो आपको ये जो फाइनल वेक्टर मिल रहे हैं, पहले इनको लोकेट करो, माइनस आई कैप ये आ गया, ठीक है ना, जे कैप इधर चला गया। अब किसी भी चीज का ये जो वेक्टर सम है वही तो रिजल्टेंट होता है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट कहाँ होगा, इनके बिल्कुल बीच में, ऐसे करके। तो this is the direction of acceleration vector, क्योंकि दोनों के मैग्नीट्यूड सेम है, तो इधर से 45 डिग्री हो गया एज वेल एज इधर से 45 डिग्री हो गया। ये डायरेक्शन कौन सी होगी, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में, यानी नॉर्थ वेस्ट। ऐसे करके हम डायरेक्शन निकालते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से डायरेक्शन समझ आ गई होगी, रिजल्टेंट से निकालो, ठीक है ना, मैग्नीट्यूड आपको समझ आ ही गया होगा। एक्सेलरेशन निकालना है तो हमेशा वेक्टर का यूज करो क्योंकि चेंज इन डायरेक्शन हो रहा है, ठीक है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट है velocity of body moving with uniform acceleration of 3 metre per second square. ये प्रॉब्लम अच्छा प्रॉब्लम है, ठीक है ना, प्रॉब्लम अच्छा प्रॉब्लम है, कंसेप्ट नहीं इंपॉर्टेंट है। तो प्रॉब्लम ये कह रहा है velocity of body moving with uniform acceleration, तो एक्सेलरेशन हमें कांस्टेंट दे रखा है, ठीक है ना, और इसकी वैल्यू है हमारे पास 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, is changed through 30 metre per second in certain time. तो चेंज इन वेलोसिटी है 30 मीटर पर सेकंड, कितने टाइम में, दैट इज अननोन। बड़े आराम से निकाल सकते हैं यार इसको तो। तो एक्सेलरेशन तो change in velocity by change in time होता है। फटाक से हमने वैल्यू डाली 3 इक्वल्स टू, अब देख रहे हो मैंने प्रॉब्लम पूरा नहीं पढ़ा, बट मेरे को यहाँ डाटा की जरूरत थी, मैंने वो कैलकुलेट कर लिया।
तो टाइम पता चल गया मेरे को 10 सेकंड का है। अब करना क्या है, आगे बढ़ो। Average velocity of the body during this time. अब ये कह रहा है एवरेज वेलोसिटी, तो एवरेज वेलोसिटी क्योंकि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो u plus v by two होगी, is equals to 30 metre per second. ठीक है, distance covered by body during this time. अब इसके दो तरीके हैं, अगर आपको डिस्टेंस निकालना है दो तरीके हैं मेरे पास, ठीक है ना, मैं दोनों दिखा रहा हूं। कौन सा आसान रहेगा, शॉर्टकट रहेगा एग्जाम के लिए, वो आप डिसाइड कर लेना, ठीक है ना। तो डिस्टेंस निकालने का मेथड नंबर 1, तो distance is equals to average speed into time. आपको बड़ा आसान था ये तो। तो 30 इंटू टाइम हो गया, मैंने पहले ही निकाल लिया 10, तो आंसर हो गया 300 मीटर। आपको सर यही आसान था, तो मैं भी यही कहूँगा एवरेज स्पीड दे रखी है, इंटू टाइम कर दो, काम खत्म। मेथड नंबर 2, आपने इधर से u plus we का वैल्यू ले लिया, 60 आ गया। आपने इधर से डेल्टा v यानी v minus you का वैल्यू ले लिया, 30 आ गया। दोनों को ऐड किया, टू we का वैल्यू 90 आ गया, v का वैल्यू 45 आ गया। इधर पुट किया, u का वैल्यू 15 आ गया। आपको सर लंबा है, तो बस हमें एग्जाम में यही तो पता करना है कि ऐसे टाइप के प्रॉब्लम है हम कैसे उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें। तो देखो होता क्या है, कभी-कभी एग्जाम के अंदर हमें जो रास्ता समझ आता है हम उसी में लग जाते हैं, अननेसेसरी टाइम खराब हो जाता है। तो अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप सही रास्ता एग्जाम में सिलेक्ट करोगे और आप प्रॉब्लम को कम टाइम में कर पाओगे। तो प्रैक्टिस इज मस्ट, खाली थ्योरी थ्योरी मत पढ़ते रहना। यू आ गया, अब मैंने लगाया एस बराबर U T plus half A T square, ठीक है ना। अब आपको पता चल गया होगा हाँ सर लंबा रास्ता है। जिस स्टूडेंट ने इस मेथड से किया तो उसको तो आराम से एक से सवा मिनट का टाइम लगेगा, और जिसने यहीं कर दिया वो 45 सेकंड की गिवन टाइम लिमिट के अंदर सवाल करके नमस्ते करके चल देगा। चलते हैं आगे। तो यू का वैल्यू डाला 15, टी हो गया 10, हाफ, ए का वैल्यू हमारे पास अवेलेबल है 3, टी स्क्वायर हो गया 100, और चेक कर लो यार ये 150 प्लस 150 300 मीटर ही आ गया। आया दोनों से है बट एक जल्दी आया एक देर से आया। तो ऐसा टाइप के सवाल में बस कौन सा मेथड हिट करता है वो इंपॉर्टेंट है, वो डिपेंड करता है प्रैक्टिस कैसी है। चलते हैं अगले पर। नेक्स्ट, अब हमारे पास कुछ फिर से थ्योरी आती है, फिर मैं आपको कंसेप्ट सिखाऊंगा, ठीक है ना, और मजेदार इंपॉर्टेंट देता हूं फिर। तो देखो वेरिएबल एक्सेलरेशन है, अगर एक्सेलरेशन वेरिएबल है इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं लगती, आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो आप इंटीग्रेट करेंगे तो आपके पास वेलोसिटी आएगी, वेलोसिटी को इंटीग्रेट करेंगे पोजीशन आएगी। बट एक्सेलरेशन से इंटीग्रेट करके वेलोसिटी निकलवाना, वेलोसिटी से पोजीशन थोड़ा सा नीट में कम पूछते हैं, ठीक है ना, इतना ज़्यादा नहीं पूछते। तो ठीक है, फिर भी मैंने रखा हुआ है, तो आप इस तरीके से कर सकते हो, कोई बड़ा काम नहीं है। बट इतना ज़्यादा इस पर फोकस करने की भी ज़रूरत नहीं, अगर आया तो बहुत ही सिंपल आएगा, आप ईजिली उसको सॉल्व कर लेंगे। अच्छा, अब एक्सेलरेशन निकालने के तरीके दो हैं, D V by D T या V D V by D X. मैंने आपको बताया हुआ, ये तो फॉर्मूला मैंने बताया V D V by D X. अब मैं कंसेप्ट आपको दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो कंसेप्ट ये है, ध्यान देना बेटा कि एक्सेलरेशन का formula v d v by d x, ये हम तब यूज करते हैं जब velocity as a function of position हो। जब भी वेलोसिटी फंक्शन ऑफ पोजीशन में हो, ठीक है ना। कई बच्चे क्या करते हैं, d v by d x करते हैं फिर v से मल्टीप्लाई, नहीं, आप क्या करो, स्क्वायर करो, ठीक है ना। ये मैंने लेक्चर्स में सिखाया हुआ है खूब, तो सबको बता रहा हूँ, ध्यान देना। तो स्क्वायर करो तो वी स्क्वायर एफ एक्स का होल स्क्वायर। अब आप इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो, two v d v by d x equals to twice f x, ठीक है ना। ये तो हुआ इस पावर का differentiation into f dash x, अंदर वाली चीज का डिफरेंशिएशन, टू टू घटा और ए का वैल्यू डायरेक्ट आ गया f x into f dash x. Example, जैसे मान लो हमें v की वैल्यू दे रखी है root under x square plus two x, ठीक है ना, एंड एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालनी है। ये काफ़ी आते हैं आपके में प्रॉब्लम, डिफरेंशिएशन के काफ़ी आते हैं, इसलिए छोड़ना नहीं है। एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालनी है तो मैंने फट से देखा we x के फंक्शन में स्क्वायर किया, स्क्वायर करके मेरे दो पर्पस सॉल्व हो गए, एक तो अंडर रूट उड़ गया x square plus two x, और बस डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन करते ही राइट आंसर मेरे पास अगली स्टेप में आ जाएगा। तो two v d v by d x का वैल्यू मेरे पास आ गया two x plus two, two two काट दिया तो ए का वैल्यू आ गया एक्स प्लस वन। देख रहे हो, सिर्फ दो से तीन स्टेप में हमने प्रॉब्लम खत्म कर दिया। अब वो बच्चे जो बेचारे पहले d v by d x निकालेंगे, पहले अंडर रूट करो, चेन रूल लगाना पड़ेगा उनको, डिफरेंशिएशन लंबा हो जाएगा, तो ज़रूरत क्या है। तो आप इस तरीके से करिए, आपका प्रॉब्लम हमेशा जल्दी होगा। एक और, एक और मैंने कंसेप्ट आपको दिया था, मैंने फेज वन में भी बताया था ये चीज़, बट मैंने जैसा बोला है आप इसको ही कर लो तो आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है, सारा चीज़ इसमें रिवाइज हो जाएगा। वही है, आपको कोई सवाल दे रखा है t as a function of x और आपसे कहता है एक्सेलरेशन की वैल्यू बता दो। बहुत कॉमन है, जैसे t equals to alpha x square plus beta x, original I I T का प्रॉब्लम है, ठीक है ना। फेज वन में भी कराया था मैंने और इवन टेस्ट में भी आपको दे रखा है, ठीक है ना। आपको एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालनी है, तो इसका शॉर्टकट था, तो एक्सेलरेशन इक्वल्स टू, शॉर्टकट तो चलो मैं बता ही रहा हूँ, मेथड क्या था, मेथड ये था, सबसे पहले इसे डिफरेंशिएट करो d t by d x. आपको sir d t by d x क्या होता है, तो मैं भी कहूँगा कुछ नहीं होता, d x by d t होता है वेलोसिटी, तो d t by d x हो गया one by v equals to f dash x. तो यहां से v की वैल्यू आ गई one by f dash x. अब v x के फंक्शन में आ गया, अब स्क्वायर करके डिफरेंशिएट करो, आपके पास a की वैल्यू आ जाएगी। ये तो था कंसेप्ट, ठीक है ना। इसका शॉर्टकट, तो इसका शॉर्टकट है, ठीक है ना, a equals to minus double differentiation times v cube. इससे आप सवाल को डायरेक्ट कर सकते हो इस स्पेशल टाइप के प्रॉब्लम को, ठीक है ना, क्योंकि अपने आप में एक वैरायटी है, देखते ही पता चल जाता है यार ये वही प्रॉब्लम है, सीधे आंसर आ जाएगा हमारा, तो ये बेस्ट है इसके लिए। जैसे एग्जाम्पल मैं वही ले रहा हूँ जो आईआईटी का था, alpha x square plus beta x, कहता है ए की वैल्यू बता दो, बिल्कुल बताते हैं, माइनस, अब आपने इसको दो बार डिफरेंशिएट किया, डिफरेंशिएशन आना चाहिए ऑब्वियसली इस टाइम पे, तो two alpha x plus beta, एक और बार किया टू अल्फा, तो टू अल्फा वी क्यूब, ये इसका फाइनल आंसर हो गया। आप पंद्रह से बीस सेकंड के अंदर सवाल को उड़ा सकते हो, ठीक है ना। अब वापस से हम कुछ थ्योरी पार्ट देखते हैं।
नेक्स्ट थ्योरी पार्ट, अब आता है हमारे पास वीटी ग्राफ। देखो वीटी ग्राफ आप अच्छी तरह जानते हो, नहीं आप नहीं जानते हो, मेरे को बताना पड़ेगा। वीटी ग्राफ और उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो वीटी मैंने रखा है, जैसे रॉकेट के प्रॉब्लम हो गए, इंपॉर्टेंट है, छोड़ के नहीं जाना, करके जाना है, तो जहां आएगा मैं इंपॉर्टेंट मार्क करा दूंगा, ठीक है ना। और एक टिप्स एंड ट्रिक का सेक्शन है, वो भी अभी बताऊंगा आपको। तो वीटी ग्राफ दे रखा है कि बॉडी एक्सेलरेट हुई, कांस्टेंट स्पीड से चली, रिटार्ड हुई और फाइनली यहाँ पर आकर के रुक गई। तो बॉडी यहाँ रुक गई, रुकी नहीं है, आगे चलती चली जा रही है, तो आप इस ग्राफ को नीचे कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है ना। तो कंटिन्यूएशन वाला ग्राफ ये दिखाता है कि बॉडी क्या हुई, अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, उसको उसने क्या किया, उसकी वेलोसिटी जीरो हुई, बट वो उसके बाद भी नहीं रुकी, उसके बाद भी वो चलती चली जा रही है। जैसे एग्जाम्पल मान लो मैंने इस पेन को ऊपर फेंका, बॉडी रिटार्ड होती जा रही है, रिटार्ड होते होते यहाँ रुकी और वापस से नीचे की तरफ आ रही है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, वेलोसिटी धीरे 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 पहले कम होगी, कम होकर के जीरो होगी, उसके बाद दोबारा से बढ़ना शुरू होगी निगेटिव डायरेक्शन में। तो ऐसे करके कट करता हुआ ग्राफ क्या दिखाता है कि वेलोसिटी धीरे धीरे कम हो रही है, कम होते होते जीरो हो रही है, फिर बॉडी ने डायरेक्शन चेंज किया और अपोजिट डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी बढ़ती जा रही है। ये भी चीज़ मैंने रखी है, दिखाऊंगा। तो अब वीटी ग्राफ से हमें क्या मिलता है, तो वीटी ग्राफ का एरिया हमें डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट देता है और इसके स्लोप से हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्सेलरेशन की वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर आपने टेंजेंट बनाई तो आपको मिल जाएगा इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, कॉर्ड बनाई तो आपको मिल जाएगा एवरेज एक्सेलरेशन। ये सिंपल सा फंडा होता है। अब ये चीज फिर से बड़ी इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए, तो इस साल के लिए ग्राफिकल सेक्शन मेरी तरफ से इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको ग्राफ में मैच द कॉलम रखा है, मैच द कॉलम में बताऊंगा। देखो एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम या तो आता होगा या नहीं आता होगा, इसके अलावा तीसरा तो नहीं होता, ठीक है ना। तो आप 10 मिनट बैठ के दीवार की तरफ सोचते रहो, उससे तो आंसर आएगा नहीं। तो या तो आएगा या नहीं आएगा, प्रोबेबिलिटी आधी आधी है। पर एक मैच द कॉलम की प्रोबेबिलिटी 3/4 है सही होने की। कैसे? क्योंकि उसमें 4 होते हैं, 4 में से कुछ तो आता होगा, ठीक है ना, ठीक है ना, 4 में से कुछ तो आता होगा, उस बेसिस पर हम आंसर ढूंढ लेंगे। तो मैं दिखाऊंगा मैच द कॉलम कैसे हमारी पावर होते हैं। तो देखो अगर हमें एक्स टी ग्राफ दे रखा है, अपवर्ड डायरेक्शन में दे रखा है पैराबोला, तो ऐसे सिचुएशन में इसका डबल डिफरेंशिएशन यानी एक्सेलरेशन पॉजिटिव कांस्टेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट टूल है। तो ग्राफ ऐसे स्टार्ट होता है, अगर हमारा एक्स टी ग्राफ पैराबोला है तो V T graph increasing line होता है। कैसे इंक्रीजिंग लाइन? तो आपने इसमें टेंजेंट बनाई, 1 2 3, देखो ये टेंजेंट नेगेटिव स्लोप वाली है, ये जीरो स्लोप वाली है, पॉजिटिव स्लोप वाली है, तो नेगेटिव जीरो पॉजिटिव। तो अगर आपका एक्स टी ग्राफ पैराबोलिक है तो V T graph straight line बनेगा और एक्सेलरेशन पॉजिटिव कांस्टेंट होगा। अब अगर यही ग्राफ, ठीक है ना, ध्यान देना, डाउनवर्ड पैराबोला होता ऐसे, तो वीटी ग्राफ हम कैसे बनाते हैं? टेंजेंट बनाओ, एक दो तीन, स्लोप लिखो पॉजिटिव जीरो नेगेटिव, ठीक है ना। तो अब आप वीटी में स्टार्ट करेंगे पॉजिटिव से, जीरो फिर negative, decreasing straight line. Acceleration, acceleration कैसे निकालें? तो अगर कोई कर्व नीचे की तरफ है तो उसका डबल डिफरेंशिएशन नेगेटिव कांस्टेंट होता है। कोई कर्व तो नहीं बोलूंगा, पैराबोला है तो ही, अगर कोई और कर्व है तो नेगेटिव होगा, कांस्टेंट नहीं होगा, ठीक है ना। तो कोई ये बोले कि यार एक्स टी ग्राफ कर्व्ड है, ऊपर की तरफ है, पर वो चुप कर गया, पैराबोला नहीं दिया, ठीक है ना, तो हम कांस्टेंट नहीं लिखेंगे, हम बस ये लिखेंगे पॉजिटिव है, ठीक है ना। कांस्टेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो ये बहुत से बच्चे मेरे से डाउट सेशन में पूछ चुके हैं, इसलिए मैंने ये बात बोलनी जरूरी थी, बताइए आपको। तो यहाँ का एक्सेलरेशन, क्योंकि मैंने बोल दिया पैराबोला है, इसलिए नेगेटिव कांस्टेंट। एक बार वापस से, तो अगर कोई देता है कि एक्स टी ग्राफ इधर की तरफ है, तो आपने फट से देखा यार ये कर्व्ड है, पूरा बना लो पैराबोला टाइप्स, ठीक है ना। तो ऊपर की तरफ है, बना तो आधा हुआ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, यहां से लेके यहां तक थ्रू आउट नीचे की तरफ ग्राफ है तो एक्सेलरेशन नेगेटिव ही रहेगा, यहां से यहां तक ग्राफ थ्रू आउट ऊपर की तरफ है, एक्सेलरेशन पॉजिटिव ही रहेगा। तो आधा कर्व दे रखा है, कोई बात नहीं, आप देखो ये कर्व का मुंह ऊपर खुल रहा है या नीचे की तरफ खुल रहा है, तो अगर कर्व का मुंह ऊपर की तरफ खुल रहा है तो ए पॉजिटिव रहेगा, दैट्स इट। कांस्टेंट तब रहेगा जब पैराबोला गिवन हो, अदरवाइज नहीं होगा। फिर, फिर आपको एक्स टी ग्राफ ऐसे दे रखा है। अब अगर एक्स टी ग्राफ ऐसे दे रखा है तो इस बात का मतलब क्या है कि इसका स्लोप यानी वेलोसिटी जीरो हो गई, या वेलोसिटी जीरो हो गई तो एक्सेलरेशन जीरो हो गया उस पूरे इंटरवल में। मान लो एक्स टी ग्राफ आपको ऐसे दे रखा है, ठीक है ना, तो अब ये डिक्रीजिंग स्ट्रेट लाइन है, इस बात का मतलब ये रहा कि यहाँ पर वेलोसिटी इसके स्लोप के बराबर होगी और यहाँ से यहाँ तक स्लोप आप देखोगे तो थ्रू आउट निगेटिव रहेगा, ठीक है ना। तो वेलोसिटी की वैल्यू निगेटिव कांस्टेंट, एक्सेलरेशन, अब वेलोसिटी कांस्टेंट तो ऑब्वियसली एक्सेलरेशन हमारा जीरो रहेगा। तो इस तरीके से करके स्लोप चेक करते हुए हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। इस पे मैंने कन्वर्जन का ग्राफ रखा है, ठीक है ना, अभी दिखाऊंगा। अब हम आते हैं एटी ग्राफ पर। तो एटी ग्राफ का एरिया चेंज इन वेलोसिटी बताता है, ठीक है ना। तो अगर आपको एटी ग्राफ से कुछ निकालना है तो आप उसका एरिया निकाल सकते हो, एरिया से उसे चेंज इन वेलोसिटी मिलती है। मैं इस पर थोड़ा सा काम करके दिखा रहा हूं। जैसे मान लो हमें एक एक्सटी ग्राफ दे रखा है, ठीक है ना, ये ग्राफिकल कन्वर्जन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सीखना है। इस तरीके से फिर हमें ग्राफ ऐसे दे रखा है। अब वो जानना चाह रहा है कि इसमें एक्सेलरेशन कहाँ कैसा होगा। आपने फट से चेक किया कर्व ऊपर की तरफ है तो एक्सेलरेशन यहाँ पॉजिटिव होगा। आपने चेक किया ये कर्व भी नीचे नहीं है, कंटिन्यू करो पूरा पैराबोला ऊपर की तरफ ही है, बोल रहे हैं हम पैराबोला, ठीक है ना, बट वो पैराबोला तभी मानना है जब लिखा मिले। बोलने के लिए हम बोल रहे हैं कि हाँ यार हम पैराबोला लेते हुए चल रहे हैं, बट एग्जैक्टली ऐसा नहीं है, जब तक एग्जामिनर नहीं देगा तब तक पैराबोला नहीं मानना हमने, ठीक है ना। तो ये कर्व ऊपर की तरफ है तो इधर भी एक्सेलरेशन पॉजिटिव है, तो थ्रू आउट एक्सेलरेशन हमें कैसा मिल रहा है, यहां पर पॉजिटिव मिल रहा है। मान लो ऐसा एक्सटी ग्राफ होता, ठीक है ना, ऐसा एक्सटी ग्राफ होता, यूं करके, ठीक है। तो अब ये कर्व ऊपर की तरफ है तो यहां एक्सेलरेशन हो गया पॉजिटिव, ये कर्व नीचे की तरफ है, यहां एक्सेलरेशन हो गया नेगेटिव। तो इस तरीके से करके आप एक्स टी ग्राफ से ए की वैल्यू को बता सकते हो। ये काफी इंपॉर्टेंट है। अब मैं प्रॉब्लम पे ले चलता हूं आपको। तो पहला प्रॉब्लम ये आ रहा है, ठीक है ना, और ये वही चीज है जो अभी जस्ट मैंने आपको सिखाई है। इसको आप इंपॉर्टेंट लिख लें कि एक्स टी ग्राफ से ए का साइन निकालना हमारे एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है, हम छोड़ के तो नहीं जाने वाले, ठीक है ना। आ जाओ, तो हमने देखा ओ से ए तक कर्व है और नीचे की तरफ है, तो यहां पर ए का वैल्यू निगेटिव हो गया। ए से बी में स्ट्रेट लाइन है तो ऑब्वियसली वेलोसिटी भी जीरो होगी, एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। यहां से यहां तक कर्व है और ऊपर की तरफ है, इसलिए ए का वैल्यू पॉजिटिव हो गया। यहां से यहां स्ट्रेट लाइन है तो स्ट्रेट लाइन होने पर ए हमेशा जीरो रहेगा, ठीक है ना। तो अब आप यहां चेक कर सकते हो कि इन पर्टिकुलर सेक्शंस में ए का साइन कैसा है, negative zero positive zero, negative zero positive zero, right answer हमारा बी वाला हो गया। तो इन प्रॉब्लम की आप खूब प्रैक्टिस कर लेना, अपनी तरफ से बना के भी कर सकते हो, टेस्ट में भी मैंने रखा हुआ वहां से भी कर सकते हो आप, पर छोड़ के नहीं जाना, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ अब आया ना, देखो मैच द कॉलम, ठीक है। बहुत से बच्चे डरते हैं मैच द कॉलम से, यार मैच द कॉलम हमें चार सवाल करने पड़े, अरे चार नहीं चार नंबर देके जाएगा फ्री में अगर आपने एक भी सही गैस कर लिया तो। तो सुनो, ये हमें एक्स टी ग्राफ दे रखा है, चिल्ला चिल्ला के पूरी स्कीम बता रहा है ये कि नीचे की तरफ का पैराबोला है, देख लो अच्छी तरीके से, ठीक है। अब ये जानना चाह रहा है velocity graph, velocity time graph कैसा होगा, एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ कैसा होगा, डिस्टेंस टाइम कैसा होगा, स्पीड टाइम कैसा होगा। आप अच्छी तरीके से जानते हो, आप वेलोसिटी टाइम खुद बना लो यहाँ पे, ठीक है ना, और आप एक्सेलरेशन टाइम भी खुद बना लो। आपने देखा यार ये पैराबोला है, नीचे की तरफ है, एक्सेलरेशन नेगेटिव कांस्टेंट होगा, वेलोसिटी जो होगी शुरू में पॉजिटिव, फिर जीरो, फिर नेगेटिव, ऐसी होगी, ठीक है ना। अब आप बड़े इजीली गेस कर सकते हो, जैसे आपको एक्सेलरेशन टाइम में पूरा कॉन्फिडेंस है, नहीं यार मेरे को एक्सेलरेशन टाइम पता नेगेटिव कांस्टेंट होगा, तो इस बी वाले का आंसर नेगेटिव कांस्टेंट के हिसाब से आर हो गया। अब आप अपने ऑप्शंस वेरीफाई कर लो, सब सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, बी में आर कितने में है, ठीक है ना। तो बी में आर इसमें, इसमें, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये तय है, ये दोनों आंसर नहीं होंगे, फिल्टर हो गया ऑप्शन, ठीक है ना। यानी ये हो सकता है या ये हो सकता है। अब क्या करें, अगला कॉन्फिडेंस चेक करो, ठीक है ना। अब हमें पता है velocity time graph decreasing straight line होगा, डिक्रीजिंग स्ट्रेट लाइन इसके अंदर मेरे को ये दिख रही है, ठीक है ना, एस वाला ऑप्शन, तो ए का आंसर एस होगा। अब ए का आंसर एस इसमें है पर इसमें नहीं है, तो मेरे को पता चल चुका है मेरा आंसर ये है, तो मैं क्यों सॉल्व करूं, ठीक है ना। तो ये होता है हमारा मैच द कॉलम को परफेक्टली सॉल्व करने का तरीका। तो जरूरी नहीं है कि मैच द कॉलम के अंदर आपको चारों सॉल्व करने हैं, आप ऐसे स्मार्ट वर्क करो, चार में से कोई तो आता होगा यार, बहुत ही किस्मत खराब होगी तो मान लिया छोड़ना पड़ेगा, इतना भी नहीं हमने पढ़ रखा है अच्छा खासा, ठीक है ना।
अब मैं दिखाता हूं डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसे बनाते हैं, ठीक है, ध्यान देना। अब डिस्टेंस टाइम ग्राफ हो सकता है नहीं आता हो आपको, कोई बड़ी बात नहीं है, नहीं आता हो, ठीक है ना। स्पीड टाइम ग्राफ कैसे बनाएंगे, नहीं आता होगा, जरूरी थोड़ा ना पता करना, आपको आंसर तो मिल गया, आप चार नंबर तो लेके आए, एग्जाम में मैटर क्या करता है, सब पता होना या आंसर सही होना, <laughs> आंसर सही होना, नंबर चार दिलाना, ठीक है ना। तो देखो अब डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसे बनाएंगे, तो हमें ये डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दे रखा है, ठीक है, पैराबोला, हमें इसमें डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाना है। मैं कंसेप्ट सिखा रहा हूं आपको फिर से, जिन बच्चों को नहीं आता हो आप इधर ध्यान लगा के सीख लो, आपको आ जाएगा। डिस्टेंस की क्या प्रॉपर्टी होती है, डिस्टेंस कभी भी डिक्रीज नहीं करता, डिस्प्लेसमेंट तो बढ़ के कम हो सकता है। तो जहां से डिस्प्लेसमेंट कम होना शुरू हुआ हो, जैसे यहां से यहां तक कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है, ये वो जगह है जिसके बाद डिस्प्लेसमेंट कम हो गया, डिस्टेंस कभी कम नहीं हो सकता। भाई मैं आगे चला, ठीक है ना, फिर मैं पीछे लौट करके आया, तो डिस्प्लेसमेंट तो कम हो रहा है, बट डिस्टेंस तो कंटिन्यूअसली ऐड होता चला जा रहा है, तो डिस्टेंस बढ़ना चाहिए। तो अगर आप डिस्प्लेसमेंट टाइम से डिस्टेंस टाइम बनाना चाहते हो तो जहां तक बढ़ रहा है वहां तक तो ग्राफ कंटिन्यूअस सेम रहेगा। फिर उसके बाद ये जो डिक्रीज हो रहा है ये डिस्टेंस में नहीं हो सकता, तो आपको क्या करना है, इसकी मिरर इमेज बनानी है। आहो, सर कठिन है, अरे तो कठिन है तभी तो नहीं आता सबको। तो आपको इसकी इस पॉइंट के अबाउट एक मिरर इमेज ले ली है, फ्लिप कर देना। सिंपल आपको कंप्यूटर की लैंग्वेज में बोलूं, ग्राफ जो डिक्रीज हो रहा है उसको फ्लिप कर देना है। तो ये नीचे की तरफ जा रहा है, इसको फ्लिप कर दूं तो ऐसे चला जाएगा, तो ये हो जाएगा डिस्टेंस टाइम ग्राफ। तो जहां से डिस्प्लेसमेंट कम होना शुरू हुआ ना, वहीं पर आप ग्राफ को फ्लिप कर दो, वही आपका डिस्टेंस टाइम ग्राफ हो जाएगा। ये सिंपल सा कंसेप्ट होता है, ठीक है ना। तो अब आप राइट आंसर ढूंढ लो, साफ चमक रहा है, ये वाला आंसर है। तो डिस्टेंस टाइम का आंसर हमारा हो गया पी वाला, तो सी का आंसर पी वाला। देखो सब मिलते जा रहे हैं। और स्पीड टाइम बताता हूं आपको, वेलोसिटी टाइम ग्राफ पता है, ये है, ठीक है ना। आपको स्पीड टाइम बनाना है, तो स्पीड टाइम बनाने वक्त, बनाते वक्त कंसेप्ट क्या रहता है, देखो स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होती, पॉइंट ये है। वेलोसिटी तो हो सकती है क्योंकि उसका डायरेक्शन होता है, स्पीड स्केलर क्वांटिटी है, वो कभी भी नेगेटिव नहीं होती। तो जहां से वेलोसिटी नेगेटिव होना शुरू हुई हो, तो ये वो पॉइंट है, यहां से ग्राफ को फ्लिप कर दो, तो यहां से यहां तक तो कोई इशू नहीं है, स्पीड वेलोसिटी दोनों पॉजिटिव है। इस पॉइंट से इस ग्राफ को फ्लिप कर दो, तो यहां मिरर रख के ऊपर की तरफ फ्लिप्ड इमेज बना दो, ये हो गया इसका स्पीड टाइम, ठीक है ना। अब इस हिसाब से चेक कर लो, स्पीड टाइम के हिसाब से आंसर क्यू वाला हो गया, हमारी पूरी मैचिंग सॉल्व हो गई, है ना। मजेदार था, अब मजा आया होगा सीख करके। तो जिन बच्चों को डिस्प्लेसमेंट टाइम से डिस्टेंस टाइम नहीं आता, ठीक है ना, और उसे बनाने का तरीका ये है, जहां से डिस्प्लेसमेंट कम हो रहा हो फ्लिप कर दो। वेलोसिटी टाइम से स्पीड टाइम बनाना हो तो जहां वेलोसिटी नेगेटिव हो रही हो फ्लिप कर दो पॉजिटिव तरफ, स्पीड टाइम बन जाएगा। ये फ्लिपिंग का कंसेप्ट ध्यान रखना, आपका सवाल गलत नहीं होगा। चलते हैं आगे।
ये प्रॉब्लम देखो, ये तो मेरा फेवरेट प्रॉब्लम है, ठीक है। ये फेवरेट इसलिए शायद आईआईटी 2005 में आया हुआ था, उसके बाद तो हर टेस्ट में पूछा जाता है। वी एक्स से ए एक्स में कन्वर्जन, ये मैंने इतना प्रैक्टिस करा रखा है लेक्चर में, तो लेक्चर वाले बच्चों को आंसर डायरेक्ट रटा हुआ होना चाहिए इसका, मतलब वैसे नहीं रटा हुआ बट प्रैक्टिस में इतना प्रैक्टिस स्ट्रांग होनी चाहिए कि देखते ही टिक मार दो। तो कभी भी वी एक्स से ए एक्स बनाना है, ठीक है ना। तो मेथड क्या रहता है, मैं सबको मेथड बता रहा हूँ, कंसेप्ट सीखो, उसके बाद डायरेक्ट टिक करना है। तो आपको वी एक्स ग्राफ दे रखा है, आपको ए एक्स ग्राफ पूछा गया, तो अप्रोच क्या रहेगी? सबसे पहले वी एक्स का स्लोप और एरिया दोनों में से कोई किसी काम का नहीं भाई। वी एक्स का स्लोप भी कुछ नहीं बताता, एरिया भी कुछ नहीं बताता। जिस ग्राफ का, ये मेरे काम के वर्ड हैं, ध्यान से सुनना, जिस ग्राफ का स्लोप और एरिया कुछ ना बताए, ठीक है ना, उस ग्राफ को सॉल्व करने का एक ही तरीका होता है, उसकी इक्वेशन होनी चाहिए। ध्यान रखना है, थर्मोडायनेमिक्स में भी ऐसे ही यूज करूंगा। तो जिस ग्राफ का स्लोप और एरिया कुछ ना बताए उसकी इक्वेशन होनी चाहिए, वो इक्वेशन हमें रास्ता दिखाएगी। तो हम इसकी इक्वेशन लिखेंगे। इसकी इक्वेशन हो गई decreasing straight line minus m x plus c, बस इक्वेशन लिखो। अब हमें ए की वैल्यू चाहिए, तो हम जानते हैं v जब x के फंक्शन में हो तो a होता है v d v by d x, ठीक है। तो v की इक्वेशन तो एज इट इज मैंने डाल दी, और dv by D x और कुछ नहीं, इसी का स्लोप हो गया, वो भी ऐसे डाल दिया। इक्वेशन बन गई minus minus plus m square x minus c m. अब ये पैराबोला नहीं है भाई मेरे, ठीक है ना, ए की पावर भी वन है और एक्स की पावर भी वन है, ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगा, ऐसे बनेगा। तो ये बना हमारा ए एक्स ग्राफ। कैसे बनाएंगे ध्यान देना, ये इसका इंटरसेप्ट हुआ जो कि नेगेटिव है, यानी यहां से शुरू होगा। ये इसका स्लोप हुआ जो कि पॉजिटिव है, तो इधर की तरफ जाएगा। तो अगर वी एक्स ग्राफ ऐसे जा रहा है तो ए एक्स ग्राफ ऐसे जाएगा। राइट आंसर आप इसमें ढूंढ लो, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम था, इसको भी मैं इंपॉर्टेंट लिख देता हूं क्योंकि ग्राफिकल सेक्शन इस साल के लिए इंपॉर्टेंट है, आया नहीं था लास्ट ईयर तो आ जाना चाहिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखो नेक्स्ट ये वाला प्रॉब्लम है, अब ये मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स में भी रखा है, तो सिर्फ एक पेज में आपके ना सारे के सारे शॉर्टकट्स एक साथ कवर हो जाएंगे और फॉर्मूले देख लो, बस दो पेज में पूरी Physics रिवाइज। तो इसको फटाफट से बताता हूँ मैं क्या था इसका कंसेप्ट, ठीक है ना। तो ये कह रहा है बॉडी एक्सेलरेट कर रही है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लिखेंगे हम इसको। बॉडी एक्सेलरेट कर रही है, वीटी ग्राफ बना रहा हूँ, फिर बॉडी रिटार्ड कर रही है और रुक जा रही है। एक्सेलरेशन अल्फा है, रिटार्डेशन बीटा है, ठीक है ना। Total time of journey T है। तो इसमें दो चीज़ थी, ये मैक्सिमम स्पीड निकालना, ठीक है ना, और टोटल डिस्टेंस निकालना। कई बार ये क्या कर देते हैं, एवरेज स्पीड भी पूछ लेते हैं, तीनों चीज़ बता रहा हूँ। तो सबसे पहला काम, आप इसका इफेक्टिव एक्सेलरेशन निकालो। ये इफेक्टिव एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है alpha beta upon alpha plus beta. कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, सब मैंने लिख करके वहां पे दे रखा है, परेशान नहीं होना। ये नहीं लास्ट मोमेंट में लगे पड़े हैं नोट्स ही नोट्स बनाने में, नहीं, आपके पास सब कुछ मैं दे रहा हूँ, आप बस उसका फायदा उठाओ। तो ए इफेक्टिव आ गया ये। ये जो मैक्सिमम स्पीड होती है, इस मैक्सिमम स्पीड का शॉर्टकट होता है ए इफेक्टिव इंटू टी, ठीक है ना, यानी अल्फा बीटा by alpha plus beta into T. ये जो टोटल डिस्टेंस कवर्ड होता है ये होता है half A effective into T square. तो आप इसको आराम से पुट करके निकाल सकते हो। चौथा, अगर आपसे एवरेज स्पीड पूछता है तो total distance by total time यानी एस बाई टी, तो ये आ जाएगा डिवाइड करने पर half A effective times T, सही है। या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हो V max divided by two, तो V max divided by two, but ठीक है, इतना रट्टा करने की जरूरत नहीं है, बस ये तीन चीज याद रखो, आपका सवाल खत्म। अब ये प्रॉब्लम देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है बॉडी रेस्ट से स्टार्ट कर रही है, एक्सेलरेशन टू है, मैक्सिमम वेलोसिटी बताओ, रिटार्डेशन की वैल्यू थ्री है, टोटल टाइम टेन सेकंड। कितना सिंपल प्रॉब्लम हो गया हमारे लिए। तो हमने फटाफट से ए इफेक्टिव निकाला, ए इफेक्टिव का वैल्यू हो गया two into three by two plus three, तो यानी सिक्स बाय फाइव। अब मैक्सिमम स्पीड पूछी है तो ए इफेक्टिव इंटू टी इसका हमारा शॉर्टकट रिजल्ट हो गया, तो six by five into T की जगह आ गया मेरे पास टेन, आंसर आ गया ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड। ये हमारी मैक्सिमम स्पीड इस बॉडी की आ गई। मान लो डिस्टेंस पूछता तो half A effective into T square, पूछा नहीं है, चलो मैं बता देता हूं। तो डिस्टेंस हो जाएगा half A effective into T square, six by five into hundred, solve कर लो, ठीक है ना। एवरेज स्पीड पूछी गई है तो डिस्टेंस बाय टाइम कर लो, या ये जो आ रही है उसका हाफ कर लो। तो आप इस तरीके से करके प्रॉब्लम्स को फटाफट से कंप्लीट कर सकते हो। इस सेक्शन को मैं इंपॉर्टेंट लिखता हूं और इसकी ट्रिक मैंने आपके ट्रिप्स एंड ट्रिक्स सेक्शन के अंदर दे रखी है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट देखो आ गया ना रॉकेट। अब रॉकेट को हम खत्म करते हैं। रॉकेट वाला प्रॉब्लम भी बिल्कुल सिमिलर तरीके से होता है। तो रॉकेट के कंसेप्ट में ये दे रखा है, रॉकेट इज फिल्ड, और कंसेप्ट सीखना पहले इसका। Rocket is fired upward from the earth surface such that it creates an acceleration of this much. After five second engine is switched off. तो देखो क्या हुआ, रॉकेट ऑब्वियसली धरती से ही उड़ा, ठीक है ना। तो थोड़ी देर तक तो रॉकेट का फ्यूल था, उस फ्यूल के कारण रॉकेट ऊपर की तरफ एक्सेलरेट किया। ये एक्सेलरेशन 19.6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। अब बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, सर जी ले या नहीं ले, ठीक है ना। तो यार जब एक्सेलरेशन दे रखा है ना तो वो नेट एक्सेलरेशन है, उसमें जी वगैरह लगाने की आपको जरूरत नहीं है कि आप net acceleration A minus G लिख रहे हो, दिमाग से कंफ्यूजन निकाल दो। तो एक्सेलरेट किया और एक्सेलरेट कराने का टाइम उसने दे रखा है फाइव सेकेंड। फाइव सेकेंड बाद रॉकेट कुछ ना कुछ वेलोसिटी अटेन कर चुका होगा। कहता है अब इसका इंजन ऑफ हो गया, पेट्रोल खत्म हो गया बेचारे का, तो यहीं से थोड़ा ना टपक जाएगा नीचे। अभी इसके पास वेलोसिटी है, अब ये फ्रीली अंडर ग्रेविटी ऊपर जाएगा, तो अब इसको रिटार्ड कराएगा ग्रेविटी माइनस जी। कब तक रिटार्ड कराएगा? जब तक ये अपनी मैक्सिमम हाइट तक ना पहुंच जाए। यानी रॉकेट अभी भी ऊपर जा रहा है, पहले एक्सेलरेशन हुआ फिर रिटार्डेशन हुआ, इसके बाद ये नीचे की तरफ की जर्नी लेगा। ये होता है पूरा रॉकेट का कंसेप्ट, जिसको हमेशा ग्राफिकली सॉल्व करो। तो ये हो गया एक्सेलरेशन का पार्ट।
ये हो गया रिटार्डेशन का पार्ट। ये वो जगह है जहाँ वेलोसिटी जीरो है, चेक कर लो मैक्सिमम हाइट, ठीक है ना। अब बॉडी ने अपनी डायरेक्शन चेंज कर ली, इसी ग्राफ को नीचे कंटिन्यू कर लो, ये हो गया डाउनवर्ड डायरेक्शन। अब देखें सवाल में क्या दे रखा है, तो एक्सेलरेशन है 19.6, तो मैं इसको शॉर्टकट में 2g लिख लूँ, मेरा काम चल जाएगा। रिटार्डेशन की वैल्यू हमें पता ही है जी, यहाँ सिर्फ मैग्नीट्यूड डालना है। फिर यही रिटार्डेशन डाउनवर्ड जर्नी में एक्सेलरेशन में कन्वर्ट हो गया, दिस इज ऑल्सो जी, ठीक है ना। तो हमसे पूछा जा रहा है maximum height of rocket from the earth surface, यानी कि इस पॉइंट तक की जर्नी हमें डिस्कस करनी है और ये एरिया निकाल के देना है। अब जो टाइम ऑफ एक्सेलरेशन है दैट इज 5 सेकेंड। अब सॉल्व कैसे करना है, हमेशा हम राइट एंगल, राइट एंगल ट्रायंगल को सॉल्व करते हैं। जैसे ये राइट एंगल ट्रायंगल देख रहे हो, कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल तब सॉल्व होता है जब उसकी दो चीज पता हो, कोई भी दो चीज, एंगल साइड, दो साइड बताओ, ठीक है ना। कोई भी दो चीज हमें पता है, हम ट्रायंगल की धज्जियां उड़ा सकते हैं। अब जैसे हमें इसमें ए पता है, दैट मीन्स हमें एंगल पता है, स्लोप हुआ ना इसका एक्सेलरेशन, तो हमें एंगल पता है और हमें ये चीज पता है, तो हम फट से v की वैल्यू निकालेंगे। तो tan थीटा हो गया v बाई टी और ये बराबर हो गया a के, तो v की वैल्यू हो गई ए टी, ए टी का मतलब हो गया टू जी टी, ठीक है ना। टी हमें 5 दे रखा है तो टेन जी। ये हमारे पास आ गई मैक्सिमम स्पीड इस रॉकेट की। अब हम v निकाल चुके हैं, तो अब हम ये टी टू निकाल लेते हैं। कैसे? वही राइट एंगल ट्रायंगल। अब tan थीटा जी के बराबर है और ये tan theta v by T two हो गया। V हमें पता है टेन जी है डिवाइडेड बाई टी टू, तो यहां से टी टू का वैल्यू मिल गया विच इज टेन सेकेंड। देख रहे हो आप, तो हमने ये पूरा का पूरा राइट एंगल ट्रायंगल अच्छी तरह सॉल्व कर लिया, हमें टी टू की वैल्यू मिल चुकी है। अब हमें मैक्सिमम हाइट निकालनी है जो कि इस ग्राफ के एरिया के बराबर होगी। तो एरिया ऑफ ग्राफ हमारे पास आ गया, ठीक है, half base into height. Base हो गया ये पूरा टेन प्लस फाइव फिफ्टीन और हाइट हो गया ये वी मैक्स, वी मैक्स की वैल्यू है टेन जी, ठीक है। अब यहां से आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो 150 इंटू जी की जगह मैंने 9.8 डाल दिया डिवाइडेड बाय 2, मैं तो कहता हूँ इसको 10 ले लो, ठीक है ना। तो 10 अगर हम ले लें तो इससे कैलकुलेशन आसान हो जाएगी, 9.8 से हमारी कैलकुलेशन थोड़ी सी क्या होगी, गड़बड़ाएगी। तो अगर मैं इसे 10 ले लूँ तो ये नियरली 750 आएगा। आंसर 750 से थोड़ा सा कम, देखो और टिक मारो और चलो, तो 750 से थोड़ा सा कम, तो राइट आंसर हो गया 735 आ गया होगा। तो टोटल रॉकेट वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करने का टाइम 15 सेकंड, 15 सेकंड, ठीक है ना, और फिर एरिया निकालना है तो 15 सेकंड, 45 सेकंड सिर्फ हद मार के रॉकेट वाले प्रॉब्लम का टाइम होना चाहिए। इंपॉर्टेंट सेक्शन है, आपको छोड़ के नहीं जाना। नेक्स्ट, अब ये सिंपल है, इसको मैं इंपॉर्टेंट नहीं लिख रहा, बट ये क्योंकि आता है, कई बार आया हुआ है और सब बच्चे जनरली इसको जानते हैं। तो हमें एक एक्स टी की इक्वेशन दे रखी है, eight plus twelve T minus T cube. Routine problem है। ये बोल रहा है where x is in metre, retardation of the particle when its velocity is zero. तो कह रहा है रिटार्डेशन ए की वैल्यू बता दो जब पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो। तो अब मतलब हमें वेलोसिटी भी निकालनी पड़ेगी, ए भी निकालना पड़ेगा, फिर आगे काम करना पड़ेगा। फट से डिफरेंशिएट किया, T के रिस्पेक्ट में, तो ये हो गया जीरो, इधर आ गया twelve minus three t square, a की वैल्यू निकाली, ये आ गई हमारे पास माइनस सिक्सटी। अब क्या पूछ रहा है वो, वो कह रहा है जब v zero हो जाए तब ये बता दो, तो जो कह रहा है वो कर दो। तो v को हम जीरो पुट कर देते हैं, तो twelve minus three t square equals to zero, तो t square equals to four, t का वैल्यू आ गया टू सेकेंड, तो टू सेकेंड पर वेलोसिटी जीरो हो रही है, यहाँ पुट कर देते हैं, तो a की वैल्यू आ गई minus twelve metre per second square. Answer ढूंढ लो, तो राइट आंसर हमारा फोर्थ वाला करेक्ट हो गया। चलते हैं नेक्स्ट पर। ओके, अब ये भी रूटीन प्रॉब्लम है, इसको भी मैं इंपॉर्टेंट नहीं लिख रहा, बट फ्लो फ्लो में आपको आना चाहिए। तो ये प्रॉब्लम कह रहा है एक बुलेट को फायर किया गया towards a fix target, it loses half of the velocity in penetrating 15 centimetre. तो बता दो और कितना डिस्टेंस चलेगी जब वो रेस्ट पर आ जाए। बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, कई बच्चे उलझ जाते हैं इस टाइप के प्रॉब्लम में, तो हमें आने चाहिए। देखो 120 तक का स्कोर अगर आपको ले जाना है ना, तो ऐसे बेसिक प्रॉब्लम तो आने चाहिए, उसके ऊपर ले जाना है तो अच्छे प्रॉब्लम आने चाहिए, मैच द कॉलम आना चाहिए, प्रैक्टिस से हम सीख लेंगे, ठीक है ना। तो देखो, तो ये कोई टारगेट है, यहां से मैंने बुलेट फायर करी, यहां स्पीड बुलेट की you by two रह गई, ये डिस्टेंस है 15 सेंटीमीटर, रिटार्डेशन हो रहा है बुलेट का। अब ये पता करना है कितना और डिस्टेंस कवर करने के बाद बुलेट रेस्ट पर आ जाएगी। तो बेसिकली हम थर्ड इक्वेशन लगाने जा रहे हैं, तो v square minus u square equals to two a s, तो मैंने इधर लिखा minus two a s retardation की वजह से। अब माइनस तो अपशगुन हटाओ, इसको पलट लो, तो u square minus v square equals to two a s, ठीक है। तो बेसिकली हमें पता चल गया इक्वेशन का फॉर्मेट ये होना चाहिए। अब हम एक इसमें लगाएंगे, एक इसमें लगाएंगे और डिवाइड करके काम खत्म। तो u square minus v square, तो u square by four, sorry u square v square की जगह आ गया यू स्क्वायर बाय फोर, ठीक है ना, equals to two a s one. तो three by four u square equals to two a s one, ठीक, फर्स्ट इक्वेशन। अब सेकंड इक्वेशन आप यहां बना लो, तो यू स्क्वायर यानी u by four, u by two का whole square minus zero equals to two a s two, ये सेकंड इक्वेशन होगी। दोनों को डिवाइड मार लो, तो three is to one equals to s one by s two. अब एस वन कितना था, फिफ्टीन था, तो एस टू का वैल्यू आ गया फिफ्टीन बाई थ्री यानी फाइव सेंटीमीटर। तो और एक्स्ट्रा फाइव सेंटीमीटर जाएगी बुलेट, तब जाकर के उसकी वेलोसिटी जीरो होगी। तो अब आप राइट आंसर देख लो इसके अंदर, तो राइट आंसर हमारा हो गया इसमें फर्स्ट वाला करेक्ट। तो मेरे ख्याल से आराम से आ गया होगा। नेक्स्ट, मोशन अंडर ग्रेविटी बहुत सिंपल है, ठीक है ना। मोशन अंडर ग्रेविटी में बस खाली हमें ए की जगह माइनस जी पुट करना होता है और एज इट इज कंसेप्ट है। तो देखो फर्स्ट इक्वेशन बन गई u minus g t, second equation आ गई u t minus half g t square and ये सवाल क्या बनते हैं। तो मोशन अंडर ग्रेविटी का एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है last second of its ascent, बहुत ही कॉमन है, ठीक है ना। तो जब भी आप ये कंसेप्ट मैं आपको दे रहा हूं, Important है, इसलिए इसको छोड़ के नहीं जाना। जो ये मैं बात बोल रहा हूं ये टिप्स वाले सेक्शन में मैंने हाईलाइट कर रखी है, ठीक है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो last second of its ascent, मतलब जब बॉडी अपनी मैक्सिमम हाइट पर आने वाली हो तो उसके लास्ट सेकंड यानी इस वन सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी ये बताओ। बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, टिप्स वाले सेक्शन में पूरी ये दी हुई है, मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ ताकि कंसेप्ट दिमाग में सेट रहे। तो ये जो वन लास्ट के वन सेकंड में ऑफ एसेंट में जो डिस्टेंस कवर्ड होता है, ये कभी भी कभी भी यू के ऊपर डिपेंड नहीं कर सकता, यू के ऊपर डिपेंड नहीं करता, कर सकता भी नहीं बोल रहा, नहीं करता। अब आप कहोगे क्यों? तो जब भी आपको ये निकालना हो, आप इसको कभी भी एसेंट से मत निकालो, आप इसको डिसेंट से निकालो। तो जितना एसेंट उतना ही डिसेंट। फायदा फायदा ये होगा जब आप डिसेंट से निकालोगे ना तो ये वेलोसिटी डिसेंट में इनिशियल वेलोसिटी का काम कर जाएगी। तो अब इस वन सेकंड में जो डिस्टेंस कवर करेगा वो हो गया हाफ जी टी स्क्वायर, ठीक है ना, हाफ जी टी स्क्वायर की जगह वन आ गया, आंसर हो गया जी बाई टू। तो जितना डिसेंट में आएगा उतना ही एसेंट में जाएगा। तो लास्ट वन सेकंड का जो डिस्टेंस होता है एसेंट का, या first one second of descent का जो डिस्टेंस होता है वो जी बाई टू होता है, यू के ऊपर डिपेंड नहीं करता। तो मैं इस पेन को चाहे हजार मीटर पर सेकंड से ऊपर फेंकूं या दो हजार मीटर पर सेकंड से ऊपर फेंकूं, लास्ट वन सेकंड का डिस्टेंस होगा हाफ जी, दैट्स इट। तो अब अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया जाए ये कंसेप्चुअल प्रॉब्लम, तो सोचना नहीं है, टिक मारना है, five G by two five हो गया ना, और नमस्ते कर देना है। चलते हैं आगे। बाकी वो रूटीन है, total time of flight two U by G हो जाता है, maximum height U square by two G, इसमें कुछ खास है नहीं। ओके, <coughs> फ्री फॉल जब भी हम डिस्कस कर रहे होते हैं तो फ्री फॉल में ध्यान रखना है कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो होनी चाहिए। तो बॉडी जितना हाइट नीचे गिरती है that height is half G T square. अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट कंसेप्चुअल बनता है जो अगेन टिप्स एंड ट्रिक्स में भी है कि इक्वल वन वन सेकंड के इंटरवल में अगर हम जर्नी को ब्रेक करें तो first one second, next one second, next one second, फिर नेक्स्ट वन सेकंड में जो बॉडी डिस्टेंस कवर करती है उस डिस्टेंस का ratio one three five seven nine odd number के रेशियो में होता है। और इस डिस्टेंस को, तो ये तो आसान हो गया वन थ्री फाइव सेवन नाइन, इस पे बेस्ड होता आपका वो टैप वाटर ड्रॉपलेट प्रॉब्लम। दूसरा कंसेप्चुअल जो एग्जामिनर बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछता है वो ये है कि यार ये जो इक्वल डिस्टेंसेज है ना, अब टाइम नहीं बोल रहा, अब डिस्टेंस बोल रहा है, इसे कवर करने का टाइम बता दो। तो अगर आप ये टाइम नहीं जानते, आपको ये कंसेप्चुअल आपने पढ़ा नहीं है, तो समझ लो एग्जाम में तो लग गए, ठीक है ना। अब आपको वहां क्या करना पड़ेगा, डिराइव करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा, इतना हमारे पास टाइम नहीं है। तो इक्वल टाइम में जो, अ, बॉडी डिस्टेंस फॉल करती है वो वन थ्री फाइव सेवन नाइन होता है। इक्वल डिस्टेंस को फॉल करने, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है ना, टंग ट्विस्टर है, कंफ्यूज नहीं होना। इक्वल टाइम में जो डिस्टेंस होता है one three five seven nine, equal distance को कवर करने में जो टाइम लगता है वो one, root two minus one, root one, root three minus root two, pattern ध्यान रखना है, root four minus root three, root n minus root n minus one. तो चेक कर लो, मैंने दोनों रिजल्ट्स आपको दे रखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एनथ सेकंड की इक्वेशन अगर आपको लगानी है तो वो तो अपनी वही फिक्स हो गई, half A two N minus one.
ठीक है, तो ये हमारा मोशन अंडर ग्रेविटी का मेन पार्ट रहा। बाकी मैंने टिप्स वाले सेक्शन के अंदर जो डायरेक्ट हमारे एग्जाम के अंदर रिजल्ट्स उठ के आ रखे होते हैं उनको मैंने हाईलाइट कर दिया, आप उसको जरूर देख लेना, छोड़ना मत। नेक्स्ट आ जाओ भाई प्रॉब्लम पर। तो सबसे पहला प्रॉब्लम टैप वाटर ड्रॉपलेट का प्रॉब्लम है, ठीक है ना। अब टैप वाटर ड्रॉपलेट प्रॉब्लम बहुत आसान है। ये कह रहा है एक टैप है जो कि ग्राउंड से 5 मीटर की हाइट पर है, ठीक है, इससे वाटर ड्रॉपलेट गिर रही है। तो ये बोल रहा है the first strikes the ground, तो ये फर्स्ट ड्रॉपलेट इस ग्राउंड पर स्ट्राइक करी। फिफ्थ वाली ड्रॉपलेट बस यहां से गिरने वाली है, तो बता दो थर्ड ड्रॉपलेट, ये हो गई फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। 10 मत बना देना भाई, पांचवी वहां से निकल रही, पता चले बीच में 10 ड्रॉप बना के चले आए, 3 4, ठीक है ना। तो कहता है थर्ड वाली की हाइट ग्राउंड से बता दो, तो ये हाइट हमें बतानी है। तो क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा केयरफुली पढ़ना है, ये नहीं बहुत ज़्यादा खुश हो गए वहाँ पे, नहीं हमें तो आता है, ठीक है ना, वो वहाँ से ऊपर से बता के चले आए, फिर अपना माथा पीट रहे हो, अरे यार हमने तो देखा ही नहीं इसलिए मिस्टेक हो गई, तो थोड़ा ध्यान रखना है। ओके, तो ये जो डिस्टेंस है ध्यान रखना है, इनिशियल वेलोसिटी 0 है, वहां से ये डिस्टेंस का रेशियो 13579 है, x three x five x seven x. अब सबका सम करके 5 के बराबर डाल दो, सात पाँच बारह, तेरह चौदह पंद्रह और एक सोलह, sixteen x equals to five, x equals to five by sixteen. अब हाइट ऑफ थर्ड ड्रॉप, ठीक है ना, फ्रॉम ग्राउंड, तो ये ग्राउंड से हाइट हो गई। अब आप कैलकुलेट करो, ये हाइट हो गई ट्वेल्व एक्स, ठीक है। अब twelve into five by sixteen, three इधर आ गया फोर और ये आ गया हमारा, आ, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फोर और थ्री पॉइंट सेवन फाइव। तो three point seven five metre height हो गई इसकी ग्राउंड से। सिंपल था, एग्जाम में आने पर आपको छोड़ के नहीं आना, करके आना है इसको। तो राइट आंसर हो गया डी वाला। चलते हैं नेक्स्ट पर। हाँ, एलिवेटर के प्रॉब्लम देखने में रिलेटिव होते हैं, रिलेटिव बोलो यहाँ बोलो, बात ही किसी है। इस प्रॉब्लम को, ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, इसको मैंने टिक ट्रिक्स वाले सेक्शन के अंदर आप देखोगे ना तो एलिवेटर के कंसेप्ट को वन लाइन के अंदर दे रखा है। तो आप जब ट्रिक्स वाला सेक्शन हाईलाइट भी कर रखा है तो उसके अंदर आपको ये सिर्फ एक लाइन के अंदर मिल जाएगा। अभी तो मैं कंसेप्ट से सिखा रहा हूं। तो देखो ये बोल रहा है एन एलिवेटर, ठीक है ना, ascends with upward acceleration of point two, तो एक्सेलरेशन दे रखा है zero point two metre per second square. Okay, at the instant its upward speed is 2 metre per second, तो ऊपर की तरफ इसकी स्पीड भी हमें दे रखी है 2 मीटर पर सेकंड। ये कह रहा है loose bolt 5 metre high from the floor, तो एक बोल्ट है जो कि यहां पर है और ये फ्लोर से 5 मीटर की हाइट पर है।
ये कहता है ये यहाँ से ड्रॉप हो गया, ठीक है ना, मतलब नीचे की तरफ गिरा। अब बहुत से बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज रहते हैं, नीचे की तरफ गिरा, ड्रॉप हुआ तो यू जीरो हुआ। ये अच्छे तरीके से देख लो, बोल्ट भी तो लिफ्ट के साथ साथ ऊपर जा रहा है, तो अगर ग्राउंड से इसको ऑब्जर्व करोगे तो बोल्ट की वेलोसिटी भाई जीरो नहीं होगी, बोल्ट की वेलोसिटी भी वही होगी जो लिफ्ट की वेलोसिटी है, यानी टू मीटर पर सेकंड ऊपर की तरफ, ठीक। तो सबसे पहले आप ऑब्जर्व कहां से कर रहे हो खुद को, ये देख लो। तो मैं तो कहूंगा सबसे आसान है लिफ्ट से ऑब्जर्व करना, क्योंकि अब हमें बोल्ट रिलेटिवली रेस्ट पर दिखाई देगा। अब लिफ्ट के अंदर घुसे हो तो रिलेटिवली ऑब्जर्व कर रहे हो तो बोल्ट के पास जो एक्सेलरेशन होगा, ये कंसेप्चुअल में पूछा जाता है, वो जी तो होगा ही होगा, साथ साथ में ये एक्सेलरेशन और इसको उल्टा करके मिलेगा, क्योंकि जब भी हम किसी रेफरेंस फ्रेम से ऑब्जर्व करते हैं तो उसका एक्सेलरेशन अपोजिट करके ट्रांसफर करते हैं, ठीक है ना। तो अब बोल्ट के पास जो एक्सेलरेशन होगा कहां से, with respect to lift, that is G plus A, ठीक। अगर ये ये चीज ये पर्सन देखता, पर्सन कहां खड़ा है, ग्राउंड पर, तो इसको बोल्ट का जो एक्सेलरेशन दिखाई देता वो सिर्फ और सिर्फ जी दिखाई देता। ये लॉज ऑफ मोशन में भी पूछ लेते हैं, KINEMATICS में भी पूछ लेते हैं, तो दोनों जगह का कॉमन प्रॉब्लम है, तो ध्यान देना है। With respect to lift bolt का acceleration G plus minus A, with respect to ground bolt का एक्सेलरेशन सिर्फ जी, ठीक है ना। जी प्लस ए कब लेना है, तो ए अप तो जी अप, ऐसे करके याद कर लो। थम्स अप तो ऐड हो जाएगा, थम्स डाउन तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। ये सिंपल फंडा है, इसको जी इफेक्टिव भी बोलते हैं। एसएचएम तक मैं इसको यूज करूंगा, ठीक है ना, तो अभी से इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। तो अब हम यहां से टाइम पता कर लेते हैं। भाई टाइम जो होगा ना, वो चाहे ये ग्राउंड वाला देखे चाहे लिफ्ट वाला देखे, तो घड़ी की सुइयां जो होती है ना, वो ऐसा नहीं कि बाहर कुछ और बता रही है, लिफ्ट के अंदर पता चले आप ग्राउंड से देख रहे हो तो वो पाँच पाँच बजे दिखा रही हो और लिफ्ट के अंदर घुस गए तो वो आपको दस बजे दिखा, ऐसा नहीं होता। टाइम रिलेटिव फ्रेम में नहीं होता, वो दोनों फ्रेम से सेम रहता है। तो हम यहाँ से टाइम निकालते हैं। S equals to U T plus half A T square, ये हमने विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट लगाया है, सही है। तो विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट ये बोल्ट फॉल करेगा फाइव मीटर, यू हो गया zero with respect to lift, half G plus A, G की वैल्यू 9.8 प्लस ए करते ही हो गया 10 इंटू टी स्क्वायर। तो यहां से टी का वैल्यू वन सेकेंड आ गया। तो time taken by bolt to strike the floor, तो वो तो वन सेकेंड हो गया, सबको पता चल गया, ठीक है ना। पर मजे की बात है चारों ऑप्शन में वन सेकेंड है, <laughs> ठीक है ना, फंस गए बुरे वाले। अब ये कहता है also distance it has fallen, तो कितना डिस्टेंस फॉल किया। अब आपको तो दिख रहा है यार पांच मीटर फॉल किया, पर आप कहां से देख रहे हो, with respect to lift. Question में ये मेंशन नहीं है कि ये डिस्टेंस लिफ्ट से निकालना है या ग्राउंड से निकालना है, तो ये बाय डिफॉल्ट कन्वेंशन होता है। जब किसी चीज के सामने कुछ मेंशन ना हो, ठीक है ना, कि वो कहां से निकालनी है, तो बाय डिफॉल्ट वो विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड से निकाली जाती है, यानी ये डिस्टेंस हमें ग्राउंड से निकालना है। तो इस एक सेकंड में ये बोल्ट ग्राउंड से कितना फॉल किया, तो विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। तो विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड आप देखेंगे, बहुत ध्यान से देखना, तो बोल्ट के पास वेलोसिटी जीरो नहीं होगी, वो वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकंड ऊपर होगी। बोल्ट के पास एक्सेलरेशन के नाम पर नीचे की तरफ जी होगा, और एक सेकंड के टाइम में ये बोल्ट कितना डिस्टेंस फॉल किया होगा हमें वो निकालना है, ठीक है। अब यहाँ पर हम इक्वेशन इस्तेमाल कर लेते हैं। साइन कन्वेंशन आपकी चॉइस है, एक्सेस के हिसाब से ले सकते हो या आप एक्सेलरेशन रिटार्डेशन के हिसाब से ले सकते हो। जैसे अगर मैं इसे एक्सेस के हिसाब से लूं तो मैं ऊपर की तरफ पॉजिटिव, नीचे की तरफ नेगेटिव ले लेता हूं। तो s बराबर U T plus half A T square लगाया, ठीक है ना। U की जगह आ गया प्लस टू यानी टू, और t की जगह वन आ गया, प्लस हाफ a की जगह आ गया माइनस जी क्योंकि नीचे की तरफ है तो माइनस टेन, टेन तो नहीं नाइन पॉइंट एट लूंगा, इंटू टी स्क्वायर की जगह वन आ गया, तो टू माइनस फोर पॉइंट नाइन, ठीक है ना। तो ये रिजल्ट मेरे पास आ गया टू पॉइंट माइनस का टू पॉइंट नाइन मीटर। तो बोल्ट ने 2.9 मीटर का डिस्टेंस माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, नीचे की तरफ कवर किया। तो राइट आंसर अब आप ढूंढ सकते हो, इसमें राइट आंसर हो गया हमारा सेकंड वाला। ये one of the best problem था, कई जगह पर पूछा जाता है, इसलिए मैंने इसको इसी जगह पर रख दिया ताकि आगे आए तो आप कंफ्यूज ना हो, है ना। रिपीट जरूर करना है इस प्रॉब्लम को, छोड़ के नहीं जाना। नेक्स्ट, नेक्स्ट है, अब तो सिंपल है, ball is thrown vertically upward with a speed of 10 metre per second, ठीक है ना, from ground at the bottom of tower 200 metre high. तो ये 200 मीटर हाई टॉवर है, यहाँ पर बॉटम से हमने एक बॉल को थ्रो किया 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से, ठीक है। Another ball is dropped vertically downward, दूसरी बॉल यहाँ से ड्रॉप कर दी गई। तो u1 ये रहा, u2 ये रहा। इसकी भी ट्रिक आपको मैंने वहां हाईलाइट करके दे रखी है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट उड़ा देना सवाल। तो अब हमें पता करना है कि वो टाइम जितनी देर बाद दोनों सेम लेवल पर होंगे, सेम लेवल पर होंगे ऐसे भी बोल सकते हो, या कितनी देर बाद ये कोलाइड करेंगे ये भी बोल सकते हो, ठीक है ना। अब ये टाइम निकालने का बेस्ट तरीका रिलेटिव ऑब्जर्वेशन, क्योंकि इसके पास भी एक्सेलरेशन के नाम पे जी है, इसके पास भी जी है। तो जब आप, अब लैंग्वेज सुनना, लेक्चर्स में मैंने लैंग्वेज बोली हुई है, ठीक है ना। तो जब आप दो ऑब्जेक्ट जो कि फ्रीली अंडर ग्रेविटी चल रहे हो उनको रिलेटिवली ऑब्जर्व करते हो, तो कोई भी दो ऑब्जेक्ट, चाहे मैं ये प्रोजेक्टाइल बोलूँ, चाहे मैं स्ट्रेट लाइन में बोलूँ, ठीक है ना, तो कोई भी दो ऑब्जेक्ट जो फ्रीली अंडर ग्रेविटी चल रहे हैं उनको रिलेटिवली ऑब्जर्व करते हो तो इनका जो एक्सेलरेशन है ये कैंसिल हो जाता है। तो मैं इसको बोलता हूँ कि जी कैंसिल आउट हो जाता है, जी नहीं लगता, ठीक है ना। तो ऐसा समझो जब भी हम रिलेटिवली फ्रीली अंडर ग्रेविटी वाली बॉडी को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो जी नहीं लगता, कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो अब ये बॉडी कांस्टेंट स्पीड से चलती हुई दिखाई देती है। तो अब रिलेटिव ऑब्जर्वेशन का सीन ये है कि यहाँ से बैठ करके देखने पर हमें इस बॉडी की जो रिलेटिव स्पीड होगी वो u1 तो दिखाई देगी देगी, साथ में ये इसको उल्टा करके ट्रांसफर करेंगे यानी u1 plus u2।
अब इस बॉडी ने जो टोटल डिस्टेंस कवर करना है वो डी है और स्ट्रेट लाइन में कवर करना है, तो कितने टाइम बाद जाकर के कोलाइड करेगी वो हो जाएगा d upon U one plus U two. ये आप डायरेक्ट भी वहाँ ट्रिक वाले सेक्शन में देख सकते हो। तो 200 अपॉन 10 आंसर आ गया 20 सेकेंड। तो 20 सेकेंड के बाद जाकर के ये दोनों ऑब्जेक्ट सेम लेवल पर होंगे विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड या कोलाइड करेंगे, दोनों में से आप कुछ भी बोल सकते हो। तो अब राइट आंसर आप देख सकते हो हमारा फर्स्ट वाला हो गया। नेक्स्ट पर चलते हैं, प्रोजेक्टाइल। प्रोजेक्टाइल के सेक्शन में जो प्रॉब्लम आया था 21 में मैंने रखा हुआ, अभी करा दूँगा आपको। पहले बेसिक कंसेप्ट देख लो। तो प्रोजेक्टाइल देखो मेनली फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूला टाइम पर क्लिक करके आपका सवाल खत्म हो जाएगा, <laughs> नहीं किया तो दिक्कत हो जाएगी। ओके, बेसिक फॉर्मूले में आ जाते हैं। तो ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल में रेंज का फॉर्मूला आप जानते ही हो, I think इस टाइम पे ये रेंज के फॉर्मूले आपको सब पता होने चाहिए, बस रिवीजन कर लो। तो you square हमेशा इसको मैं ब्रेक करके लगाता हूँ two sine theta cos theta by g या two u x u y by g. Maximum height u square sine square theta by two g या u y square by two g. अब मैं जिस फॉर्मूले से प्रॉब्लम सॉल्व करता हूँ वो ये दो आइडेंटिटीज है, ठीक है ना, कि आर और एच का रिलेशन है r tan theta equals to four h और एच और टी का रिलेशन है one by eight g t square. इससे मेरे ज़्यादातर प्रोजेक्टाइल के रेंज हाइट टाइम वाले सवाल कंप्लीट हो जाते हैं, मैं आगे दिखाऊँगा आपको, ठीक है ना। अब कुछ स्पेशल सेक्शन पर आते हैं। एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है ना, जब बॉडी मैक्सिमम हाइट पर हो तो ये जो डायरेक्ट लाइन देख रहे हैं आप, इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक। और ये लाइन अगर मैं बनाऊँ तो इस एंगल को बोलेंगे एंगल ऑफ प्रोजेक्शन। तो एलिवेशन प्रोजेक्शन का रिलेशन सीधे पता है तो सवाल होगा, नहीं पता तो नहीं होगा। तो देखो ये tan अल्फा की value h by r by two हो गई, तो मैंने h by r by two डाला, ठीक है ना, फिर इनमें से किसी रिलेशन को यहाँ पुट कर दिया तो रिजल्ट आ गया tan अल्फा बराबर tan थीटा बाई टू। इस पे अगर डायरेक्ट प्रॉब्लम आया और आपको आता है ये रिलेशन, आप विद इन सेकंड कर दोगे और नहीं आता तो बैठे रह जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी मैंने एज अ शॉर्टकट यहाँ पर डाल दिया है क्योंकि ये आईआईटी में ही आया हुआ था प्रॉब्लम, ठीक है ना, और मैंने कई बार इसको कराया भी हुआ है कि इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर हो जाए तो यहाँ से यहाँ तक टाइम कितना लगेगा, टोटल टाइम नहीं है, ध्यान रखना है, इनिशियल और फाइनल के परपेंडिकुलर होने का टाइम। ये निकालने का तरीका होता है कि हम फाइनल वेलोसिटी की इक्वेशन लिखेंगे वेक्टर फॉर्म में, इनिशियल वेलोसिटी की इक्वेशन लिखेंगे, दोनों का डॉट प्रोडक्ट लेके जीरो करेंगे, इतना एग्जाम में तो नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो जो रिजल्ट आता है डायरेक्ट वो होता है t equals to u by g sine theta, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना, डिराइव नहीं करना। तो u by g sine theta के टाइम के बाद final velocity vector is perpendicular to initial velocity vector. अब अब ये हमारे बेसिक फॉर्मूले, ठीक है ना, जिनसे आप ऑब्वियसली जानते हो, पहचानते हो। हमने बॉडी को थीटा से फेंका, अल्फा एंगल पर बॉडी पहुँची, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम ट्रायंगल बनाएँ तो ये ट्रायंगल कुछ इस तरीके से बनेगा, ये वी वाई हो गया, ये we x हो गया, तो टेन अल्फा की value V Y by V X, V Y हो गया वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट जो कि ऑब्वियसली टाइम के साथ साथ चेंज कर रही है, और we x हो गया एक्स कंपोनेंट जो कि कांस्टेंट है क्योंकि एक्स की तरफ कोई एक्सेलरेशन नहीं होता, ठीक है ना। तो इस रिजल्ट से क्या निकाल सकते हो, अगर आपको अल्फा गिवन है, मतलब आपको ये गिवन है कि कुछ देर बाद बॉडी इतना एंगल बना रही है, तो वो टाइम आप निकाल सकते हो, ठीक है ना, इस जगह पर इसका यूज होता है। फिर आती है ट्रेजेक्टरी की equation, x tan theta minus half g x square by u square, जिसको हम a x minus b x square भी लिखते हैं, ठीक है ना। अगर इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन से आपको रेंज निकालनी है तो ये डायरेक्ट शॉर्टकट रहा। रेंज होती है ए बाई बी, ए यानी एक्स का कोफिशिएंट और बी यानी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, और हाइट होती है a square by four b, ठीक है ना। आप इससे डायरेक्ट सवाल कर सकते हो, मैंने रखा है, कराऊँगा। स्पेशल फॉर्म ऑफ ट्रेजेक्टरी होता है x tan theta one minus x by r, ठीक है ना, ये स्पेशल फॉर्म ऑफ ट्रेजेक्टरी होता है। अब बाकी बहुत ही रूटीन कंसेप्ट है, एक बार देख लो। मैक्सिमम रेंज 45 डिग्री पर होती है, u square by g formula होता है। अगर बॉडी को आपने 45 डिग्री के एंगल पर प्रोजेक्ट किया, एच हाइट तक वो जा रहा है, ये उसकी मैक्सिमम रेंज है। तो ये जो हाइट होती है ये रेंज की 1/4 होती है। कैसे आया, आर टेन थीटा बराबर फोर एच में पुट कर दो, थीटा की जगह 45 आ गया सीधे सीधे, ठीक है ना। रेंज अगर सेम होगी तो ऐसा तब होगा जब थीटा या 90 माइनस थीटा एंगल हो, मतलब कुल मिलाकर के दोनों के एंगल का सम 90 डिग्री होना चाहिए, या 45 माइनस थीटा और 45 प्लस थीटा हो। अब बहुत ध्यान देना, इनमें से या इनमें से किसी भी एंगल पर आप फेंको और बॉडी की रेंज सेम हो, हाइट सेम नहीं होगी, टाइम ऑफ फ्लाइट सेम नहीं होगा। तो इस रेंज और इन हाइट का मोस्ट Important कंसेप्ट है ये रहा। तो रेंज की वैल्यू होगी या एच वन एच टू का प्रोडक्ट होगा आर स्क्वायर बाई सिक्सटीन और रेंज की वैल्यू होगी four root H one H two, numerical है, आगे मिलेगा। और इस रेंज और टाइम का फॉर्मूला होगा half g T one T two. तो ये वो फॉर्मूले हैं जो प्रोजेक्टाइल में आपको पता होने चाहिए, मैंने सब लिख रखे हैं, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। टॉप ऑफ टावर से प्रोजेक्शन Important कंसेप्ट है आपके लिए, सीख करके जाना है आपको। तो अगर हम यहाँ से प्रोजेक्ट करते हैं तो x की इक्वेशन यानी बॉडी जितना आगे जाती है वो इक्वेशन होती है u2, जितना नीचे फॉल करती है फ्री फॉल वो होता है हाफ जी टी स्क्वायर। अगर आप यहाँ पर स्पीड निकालना चाहते हो तो अपना थर्ड इक्वेशन से निकाल सकते हो या एनर्जी कंजर्वेशन से भी निकाल सकते हो, u square plus two g y. और ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन जो सबसे Important है half g x square by u square होती है, ठीक है ना। इनसे हम प्रॉब्लम को करते हैं, बट जैसा मैंने बताया प्रोजेक्टाइल में आप एक पेज पे बैठ करके प्रॉब्लम फॉर्मूले लिख लो तब भी नहीं होगा अनटिल जब तक आप खुद नहीं भिड़ो। तो अब मैं दिखाता हूँ आपको प्रॉब्लम का सेक्शन। तो देखो ये कह रहा है body is projected horizontally from the top of high tower with speed 20 metre per second. Diagram बनाओ तो टॉवर की हाइट दे रखी है सॉरी टावर की हाइट हमें नहीं दे रखी, बॉडी को यहाँ से प्रोजेक्ट किया गया हॉरिजॉन्टली, यू दे रखा है 20 metre per second. After 4 second displacement of bodies, तो 4 सेकंड बाद बॉडी मान लो यहाँ पहुँची, तो ये इसका एक्स एक्सिस का पोजीशन हो गया, ये इसका वाई एक्सिस का पोजीशन हो गया, ये इसका डिस्प्लेसमेंट हुआ। ये इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो पहले आप एक्स निकालेंगे, फिर आप वाई निकालेंगे, फिर आप एस की value under root x square plus y square से निकालेंगे। एक्स की इक्वेशन यू टी, वाई की equation half g t square, समझ गए, ऐसे अप्लाई करते हैं। यू टी का वैल्यू हो गया, टी कितना दे रखा है देखो हमें 4 सेकंड, तो यू टी का वैल्यू हो गया 80। हाफ जी टी स्क्वायर लगाएँगे, हाफ जी की जगह 10 आ गया और ये हो गया 16, तो ये भी आ गया 80। तो देखो डिस्प्लेसमेंट कितना निकला, अंडर रूट इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी 80 रूट टू। मुश्किल तो नहीं है, बस खाली अप्रोच आनी चाहिए, चीज़ें सही टाइम पर लगानी आनी चाहिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। राइट आंसर थर्ड। चलते हैं नेक्स्ट पर। ओके, एरोप्लेन वाला, तो ये तो मस्ट है प्रॉब्लम, और मैंने रखा भी अच्छा प्रॉब्लम है, ध्यान से देखना। इस प्रॉब्लम को मैं टिक कर रहा हूं इंपॉर्टेंट, ठीक है, और आप इसको जरूर वापस से रिवाइज करेंगे। ऐसा या इस तरीके का प्रॉब्लम आने का चांस खूब है, ठीक है। तो देखो ये कह रहा है aeroplane is flying horizontally at a height of 980 metre. तो एक एरोप्लेन है, ये 980 मीटर की हाइट पर उड़ रहा है, ठीक है, with a velocity 100 metre per second. तो इसकी जो वेलोसिटी हमें दे रखी है that is 100 metre per second. Drops a food packet, तो यहाँ से फूड पैकेट ड्रॉप होता है, ऑब्वियसली ये ऐसे जाकर के गिरेगा। Okay, a person on the ground is 414 metre ahead horizontally from dropping point. इस लैंग्वेज का मतलब कि ये ड्रॉपिंग पॉइंट से पर्सन 414 मीटर आगे खड़ा है, ये रहा, ठीक है। At what velocity should he move so that he can catch the food packet. तो यहाँ से प्लेन ने फूड पैकेट ड्रॉप किया और ये जितनी देर में यहाँ पहुँचा, ये पर्सन ऐसे दौड़ा, फूड पैकेट ड्रॉप होते ही, बहुत ही भूखा टाइप का था, ठीक है ना, ऐसे दौड़ा बेचारा, ठीक है, कि इसने जाकर के फूड पैकेट कैच कर लिया। सोचो कितना खतरनाक Physics है इसका। तो अब हमें ये बताना है ये यू का वैल्यू कितना होगा। अप्रोच, पैकेट को यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जितना टाइम लगा, पर्सन को यहाँ से यहाँ तक भाग के जाने में भी उतना ही टाइम लगा। मेन कंसेप्ट है, ठीक है ना। तो हम पहले टाइम निकालते हैं और ये डिस्टेंस निकालते हैं। ये निकालने के बाद हमें पता चलेगा पर्सन कितना डिस्टेंस भाग के गया, ठीक है ना। चलो सॉल्व करते हैं। कैसे निकाले, देखो हमें हाइट दे रखी है, यानी हमें वाई दे रखा है, तो मैंने सीधे इक्वेशन लगाई y equals to half g t square. Y की वैल्यू 980 है, जो कि चिल्ला चिल्ला के ये बोल रही है कि भाई जी 9.8 इस्तेमाल करना है, ठीक है। ये यहाँ से गया, ये आ गया 100, तो t की वैल्यू आ गई टेन रूट टू, तो पैकेट को गिरने में टेन रूट टू सेकेंड का टाइम लगा, ये तय हो गया।
कितना डिस्टेंस पैकेट ने कवर किया वो हमने यू टी से निकाल लिया। यू की वैल्यू थी 100 और टी की वैल्यू ये है, तो एक्स की वैल्यू आ गई thousand root two. Root two हम जानते हैं 1.414, तो ये 1414 मीटर, यानी पैकेट जब ड्रॉप किया जाएगा तो 1414 मीटर कवर करके जाएगा। सही है, इतने तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ये पर्सन कितना डिस्टेंस दौड़ा, तो ये हो गया 1414 माइनस 414, मतलब 1000 मीटर। तो इस पर्सन को दौड़ना है 1000 मीटर, कितने टाइम में, टेन रूट टू सेकेंड में। तो स्पीड क्या होनी चाहिए, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। तो ये डिस्टेंस अपॉन टाइम करते ही आ गया 100 बाय रूट टू, रूट टू ऊपर नीचे किया फिफ्टी रूट टू। तो 50 रूट टू मीटर पर सेकेंड से जब ये पर्सन दौड़ेगा तब वो जाके पैकेट को कैच कर पाएगा। ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, सबको आ जाना चाहिए। तो राइट आंसर अब आप इसका देखें, फर्स्ट वाला हो गया। चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट, ये तो बहुत ही कॉमन है, ये मैंने आपको कई बार कराया हुआ है, एक बार वापस से बता रहा हूँ। स्टेप बॉल प्रॉब्लम, तो ये हमें स्टेप्स दे रखी है, ठीक है। यहाँ से एक बॉल को रोल करा दिया गया, ये स्टेप की हाइट दे रखा है एच और विड्थ दे रखी है इसने डब्ल्यू। हमें पता करना है कौन सी सीढ़ी पर बॉल गिरेगी। तो मान लो एन एच सीढ़ी पर गिरेगी तो एक्स हो जाएगा एन डब्ल्यू, वाई हो जाएगा एन एच। स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ओरिजिनल प्रॉब्लम एस सी वर्मा का ये, ठीक है ना, बट टेस्ट में खूब आता है इसलिए इसको मैंने यहाँ रखा। अब क्या करेंगे, ट्रेजेक्टरी लगा देंगे। Half g x square by u square, y put करेंगे, एक्स पुट करेंगे, एन की वैल्यू आएगी two u square h by g W square. आपको कोई बड़ी जल्दी लिख दिया, तो मैं कहूँगा इसलिए इतनी जल्दी लिख दिया क्योंकि ये याद था। अब आपको याद करना है क्या, ये बिल्कुल रखना है, ठीक है ना, क्योंकि ये एक स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है जिसके बेसिस पर हम सवालों को कर सकते हैं। तो आपको ये रिजल्ट ध्यान रहना चाहिए, डिराइव नहीं करनी होती सारी चीज़ें। तो अब आप आंसर मिला लो, तो two u square h by g W square के हिसाब से राइट आंसर थर्ड वाला हो गया। चलते हैं नेक्स्ट पर। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम है, ये कह रहा है from the top of building 80 metre high, again diagram बनाएंगे। तो किसी भी प्रोजेक्टाइल के सवाल को कर रहे हैं आप, डायग्राम जरूर है, ठीक है ना। तो 80 मीटर हाई बिल्डिंग की हाइट होगी। अब बॉल इज थ्रोन हॉरिजॉन्टली, तो हमने यहां से बॉल को हॉरिजॉन्टली थ्रो कर दिया, which hits the ground at a distance, तो ये ग्राउंड पे जाकर के यहां पे टकराई, ठीक है। The line joining the top of building to the point where it hits the ground makes an angle of 45 degree. तो ये टॉप ऑफ द बिल्डिंग हो गया, ये ग्राउंड हो गया, ये एंगल 45 डिग्री हो गया, ठीक है ना। तो ये 45 डिग्री का एंगल बना रही है। देखो एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपका नीट में सिलेक्शन इस बात पर डिपेंड करेगा कि आगे आने वाले 30 डेज में आप कितना कंसिस्टेंटली मेरे साथ पढ़ रहे हो, ठीक है ना।
अगर आप इस टाइम में भी फोकस्ड नहीं हुए, ठीक है ना, और आपने अपने साथ ईमानदारी नहीं दिखाई, तो नीट में सिलेक्शन होते होते रुक जाएगा, उसके जिम्मेदार आप ही होगे, ठीक है ना, और कोई नहीं होगा। फिर क्या होगा, फिर एग्जाम के बाद आप परेशान होगे, ठीक है ना, फिर बोलोगे कि यार मैंने ये गलती कर दी, वो गलती कर दी। तो अगले एक से सवा महीने आपको पूरे कंसिस्टेंसी के साथ मेरे साथ एक एक चीज़ सीखते हुए चलनी है, ताकि हम कोई कमी ना छोड़ें और आपका नीट के अंदर सिलेक्शन गारंटेड हो। तो ये शब्द ध्यान रखना। हंसी मजाक हम बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है ना, अभी हमारा पढ़ाई का टाइम है, पूरे साल भर हमने हंसी मजाक कर लिया, अब ज़्यादा मजाक किया तो हमारे साथ मजाक हो जाएगा, सिलेक्शन हमारा रुक जाएगा, ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है ना। तो हमें पूरी तरह फोकस्ड रहना है। तो ये एंगल हमें 45 दे रखा है, क्यों दे रखा है? ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, तो यार 45 दे रखा है तो tan 45 से हम ये x निकाल लेंगे, तो tan 45 ये अपॉन ये हो गया, तो x की वैल्यू भी 80 मीटर आ गई, tan 45 1 होता है, तो y और x बराबर हो गए। अब करना क्या है, बात पे आते हैं। Y पता चल चुका है, x पता चल चुका है, मेरे हिसाब से u पूछना चाहिए। पढ़ो, with the ground initial velocity of projection, तो पूछ भी वही रहा है, क्यों पूछ रहा है? Y और x पता चल गया, ट्रेजेक्टरी में पुट करेंगे हमारे पास फट से u की वैल्यू आ जाएगी। तो मैंने यूज किया half g x square by u square, y की वैल्यू 80, हाफ जी की जगह मैंने 10 डाला, 80 into eighty by U square, ठीक है। देखें क्या बात बनती है, ये यहाँ से कैंसिल हुआ, यू स्क्वायर आ गया 400 एंड you की वैल्यू हो गई 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो जितना कंसिस्टेंटली आप प्रॉब्लम देखेंगे उतनी जल्दी सवाल सॉल्व होएगा, आपको कंसेप्ट उतना अच्छा आएगा। तो ध्यान देके सीखना है, मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रॉब्लम ये कह रहा है body is projected with the same speed at two different angle such that horizontal range is same in both the cases. Question पढ़ो, तो दो ऐसे एंगल पर प्रोजेक्ट किया गया कि हॉरिजॉन्टल रेंज जो है वो सेम है। Maximum height attained are 20 and 80 metre, 20 metre and 80 metre. अब मेरे ख्याल से आपके दिमाग की घंटी जल चुकी होगी, नहीं बच चुकी होगी, जलेगी तो लाइट। तो हमें रेंज निकालनी है, तो क्या सिखाया था, range equals to 4 root H one H two. अब जिसको ये क्लिक कर गया उसका सवाल हो गया, जिसको नहीं किया गया बेचारा काम से। और क्लिक कब करेगा, जब ध्यान से सुनोगे, ठीक है, वरना क्लिक वाला बटन खराब रहेगा। तो ये आ गया मेरे पास 40 बाहर निकला, 160 metre is the value of range. तो राइट आंसर हमारे पास हो गया थर्ड वाला। चलते हैं आगे, ठीक है ना। तो ये मेन हमारे अप्लाइड कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड प्रॉब्लम्स हैं। ओके, अब देखो हमें x और y की सेपरेट इक्वेशन दे रखी है, यानी हम मिक्स कर दें तो ट्रेजेक्टरी है। भाई ट्रेजेक्टरी क्या होती है, y और x की मिक्सिंग की इक्वेशन, ठीक है ना। तो जैसे ये मेरे को इक्वेशन दे रखी है, तो मैं यहाँ से t उठा के यहाँ डाल दूँ। यहाँ से क्यों उठाऊँ, यहाँ से क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ से क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी पड़ेगी, यहाँ डायरेक्ट t आ जाएगा, तो जहाँ से आसानी से है वहाँ से उठा के t की वैल्यू डाल दो। तो ये हो गया eight by six x minus five by thirty six x square बन गई ट्रेजेक्ट्री। तो और थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, four by three x minus five by thirty six x square. तो ये ट्रेजेक्ट्री की इक्वेशन हो गई, इसको मैं बोलूंगा a x minus b x square. अब इसमें एंगल ऑफ प्रोजेक्शन वो होता है ए के बराबर, रेंज होती है ए बाई बी के बराबर, हाइट होती है a square by four b के बराबर। अब जो पूछा जाए उड़ा दो। तो ये कह रहा है range of projectile in metre, लो यार ए बाई बी तो करना है, तो रेंज की वैल्यू आ गई हमारे पास ये अपॉन ये, तो four by three times five times thirty six, ठीक है ना, ये आ गया मेरे पास ट्वेल्व और रिजल्ट आ गया forty eight divided by five. मैं देखूं कितने टर्म में दे रखा है, ठीक है, मैं डिवाइड करके ही देना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा नाइन पॉइंट सिक्स मीटर। तो राइट आंसर आप देख सकते हो, इसका राइट आंसर हो गया हमारा फर्स्ट वाला। अच्छे से आना चाहिए, ठीक है ना, एक एक चीज पे काम किया जा रहा है, अच्छे से आना चाहिए और आप प्रैक्टिस भी सही से करना, तभी रिजल्ट आएगा। नेक्स्ट, ये कह रहा है हॉरिजॉन्टल रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल, तो हमें हॉरिजॉन्टल रेंज दे रखी है प्रोजेक्टाइल की which is four root three times maximum height, then angle of projection. अब इस टाइप के सवाल को आप आराम से अपनी आइडेंटिटी आर टेन थीटा बराबर फोर एच से कर सकते हो। आर की वैल्यू यहाँ डाल दी, तो four root three h tan theta equals to four h, तो टेन थीटा की वैल्यू मेरे पास आ गई one by root three, theta की वैल्यू आ गई मेरे पास थर्टी डिग्री, सिंपल। तो राइट आंसर अब आप देख सकते हो इसका थर्टी डिग्री के हिसाब से फर्स्ट हो गया, ठीक है ना। तो जब भी रेंज हाइट का रिलेशन है हमेशा यूज करें आप आर टेन थीटा बराबर फोर एच, प्रॉब्लम आसानी से होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है प्रॉब्लम कह रहा है ball is thrown with velocity 8 metre per second making an angle of 60 degree with the horizontal, its velocity will be perpendicular to direction of initial velocity after a time of. आप देख रहे हो एक एक जो शॉर्टकट में आपको बताते जा रहा हूं उन सब के ऊपर प्रैक्टिस करने के लिए प्रॉब्लम्स है। तो एक क्रैश कोर्स के अंदर यही होता है, जो जो चीज़ें हैं उन सब के ऊपर जब आप प्रॉब्लम प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपको एप्लीकेशन आ जाता है, बट सीरियस रहने पर आता है, हंसी मजाक में नहीं आता। एप्लीकेशन आ जाता है तो वही एप्लीकेशन थोड़ा सा अपना खुद प्रैक्टिस सेशन करते हैं और एग्जाम के अंदर हमारा रिजल्ट आ जाता है, ठीक है ना। तो ये रही इनिशियल वेलोसिटी और यहाँ जाकर के ये वो वेलोसिटी है फाइनल वेलोसिटी जो कि इस इनिशियल के परपेंडिकुलर है। तो हमें यहाँ से यहाँ तक का टाइम ये तो मैंने आपको सिखाया था, u by g sine theta होता है। अब ये जानना क्या चाह रहा है, ये कह रहा है यू इतना, थीटा सिक्सटी डिग्री है, तो बता दो टाइम कितना लगेगा। तो सिंपल पुट करते हैं, खत्म करते हैं। अब सोचो अगर आपको ये नहीं पता होता तो सवाल में आपके तीन से चार मिनट लग जाते। आप इस वेलोसिटी की इक्वेशन लिखते, इसकी इक्वेशन लिखते, डॉट प्रोडक्ट लेते, जीरो करते, इतना कर पाते क्या? तो लास्ट मोमेंट पे यही सारी चीजें रिवीजन में बड़ी मस्ट है, ठीक है ना। तो u की जगह मेरे पास आ गया एट बाय जी की जगह मैंने अभी टेन ही डाल दिया, sine sixty degree root three by two हो गया। तो ये रिजल्ट आ गया sixteen by ten root three. अब मैं देखूं किस टर्म में दे रखा है, तो one point six by root three. चलो काम खत्म हो गया, ऑप्शन हमें नजर आ गया इसके अंदर कि one point six by root three second, that means इसका राइट आंसर है फर्स्ट वाला। नेक्स्ट प्रॉब्लम, हाँ, अब देखो आ गया हमारे पास रिलेटिव का कंसेप्ट। तो धीरे धीरे हम लास्ट की तरफ पहुंचते जा रहे हैं। देखो रिलेटिव मोशन में क्या इंपॉर्टेंट है, दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है। एक हमारा एस्केलेटर वाला प्रॉब्लम मैंने रखा हुआ है, दूसरा हमारा मैन रेन वाला प्रॉब्लम रखा हुआ है, तीसरा हमारा सॉरी मैन रिवर वाला प्रॉब्लम और तीसरा हमारा मैन रेन वाला प्रॉब्लम। तो पहले एस्केलेटर वाला प्रॉब्लम, ठीक है ना। तो एस्केलेटर वाले में क्या क्या होता है, देखो पहले वो क्वेश्चन में कहता है एस, एस्केलेटर तो सब जानते होंगे ऑब्वियसली, ठीक है ना। तो एस्केलेटर काम नहीं कर रहा, कई जगह नहीं करता, खुद चल के जाना पड़ता है, ठीक है ना। तो हम जो चल करके जाते हैं उस वेलोसिटी को बोलते हैं velocity of man with respect to escalator. तो जो डिस्टेंस हम कवर करके जाते हैं उसे कवर करने में एस्केलेटर अगर बंद है तो उसको टाइम जो लग रहा है दैट टाइम इज कॉल्ड, ठीक है ना, मान लो मैंने टी एम नाम डाल दिया। तो जब एस्केलेटर बंद है तो मैन उस एस्केलेटर पर चल करके जा रहा है और उसको जो टाइम लग रहा है वो टी एम है, तो इस टी की value D upon V M E हो गई, जहाँ वी एम ई हो गई मैन की velocity with respect to escalator, मतलब एस्केलेटर रेस्ट पर है तो जो वेलोसिटी है। अगर मैन रेस्ट पर है और एस्केलेटर चल रहा है तो कई बार ऐसा भी होता है, ठीक है, यही पर्पस के लिए तो एस्केलेटर बना होता है कि एस्केलेटर अपना मैकेनिकली मूव कर रहा है, आप उसके ऊपर गए, जा करके खड़े हो गए, उसने आपको एक जगह से दूसरी जगह उठा के छोड़ दिया, तो जो टाइम लग रहा है वो टी है, जिसका फॉर्मूला डी बाई वी हो गया, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब मेन सवाल का पार्ट आता है, कहता है अब बताओ टाइम कितना लगेगा जब दोनों चल रहे हैं। तो एस्केलेटर तो चल रहा है मैकेनिकली, आदमी ज़्यादा खुरापाती है, वो कहता है नहीं मैं उसके ऊपर भी चलूंगा, ठीक है भाई चल लो। तो अब टोटल स्पीड जो हो जाएगी पर्सन की इस सिचुएशन में जब दोनों चल रहे होंगे वो होगी V M E plus V E, ठीक है ना। तो जो टाइम लगेगा इस टाइम को निकालने का जो तरीका हो जाएगा वो हो जाएगा D upon V M E plus V. अब क्या करेंगे, यहाँ से वी ई यहाँ से वी एम ई उठा के यहाँ पुट कर देंगे और ये हमारे पास टाइम आ जाएगा। तो ये वो टाइम है जब दोनों चल रहे हैं, ये वो टाइम है जब मैन चल रहा है, ये वो टाइम है जब एस्केलेटर चल रहा है, ठीक है ना। तो आप ये कह रहे हो T one T two by T one plus T two, ऐसे करके हम एस्केलेटर के प्रॉब्लम को खत्म करते हैं। मैंने प्रॉब्लम रखा, आगे आपको दिखाऊंगा। मैन रिवर वाला केस, ठीक है ना। अब मैन रिवर का कंसेप्ट दो बातों पर डिपेंड करता है। मैन ने रिवर को मिनिमम टाइम में कवर करना है या मैन ने रिवर को शॉर्टेस्ट पाथ में कवर करना है। डायग्राम मस्ट है। अगर मैन ने रिवर को मिनिमम टाइम में कवर करना है तो वो रिवर के परपेंडिकुलरली तैरेगा और रिवर उसको इधर ड्रिफ्ट करा के ले जाएगी। सबसे पहले आप टाइम निकालेंगे तो वो हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन वीएमआर, ठीक है ना। फिर आप ड्रिफ्ट निकालेंगे, ड्रिफ्ट रिवर करा रही है, ड्रिफ्ट मतलब कितना आगे ले जा रही है, तो वो हो जाएगा जो स्पीड उसको ड्रिफ्ट करा रही है इनटू टाइम। तो टाइम हमने ऑलरेडी निकाल लिया, जो स्पीड उसको ड्रिफ्ट करा रही है that is we are. Man की रिजल्टेंट वेलोसिटी, तो वो इन दोनों का रिजल्टेंट हो जाएगा under root of V M R square plus V R square. Ground से देखने पर मैन कितने एंगल पर गया, दैट एंगल इज अल्फा, वो हो जाएगा V M R by V R. तो क्वेश्चन ध्यान देना है, स्टेटमेंट पढ़नी है कि मिनिमम टाइम है या शॉर्टेस्ट पाथ है। तो मिनिमम टाइम है, फटाक से आपने ये बनाया वी एम आर, ऐसे मैं भी करता हूं, ऐसे आप भी करोगे, या आपने बनाया वी आर, ये रिवर की विड्थ हो गई, आपने फट से टाइम निकाला D by V M R, सही है।
आपने ड्रिफ्ट निकाली वी आर इंटू टी, क्योंकि ड्रिफ्ट रिवर करा रही है, मैन इधर की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। अगर आपसे एंगल पूछा गया तो आपने एंगल निकाल दिया V M R by V R, और अगर आपसे रिजल्टेंट वेलोसिटी पूछी गई है मैन की ग्राउंड से तो आपने पाइथागोरस से उसे निकाल दिया। ये हो गया हमारा शॉर्टेस्ट टाइम वाले सवाल को करने का तरीका। अब नो ड्रिफ्टिंग, तो नो ड्रिफ्टिंग के केस में मैन कुछ ऐसे तैरता है, ठीक है ना, इस तरीके से तैरता है कि मैन की वेलोसिटी का कंपोनेंट, ये वाला कंपोनेंट, ठीक है ना, ये एंगल थीटा ले लेते हैं, तो मैन की वेलोसिटी का ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रिवर को कैंसिल करता है और मैन इधर जाता हुआ दिखाई देता है, यानी ये रिजल्टेंट होता है। तो ग्राउंड से देखने पर मैन 90 डिग्री पर तैरता हुआ दिखाई देगा, ठीक है ना, 90 डिग्री पर जाता हुआ दिखाई देगा। मैन ने तैरना 90 प्लस थीटा के एंगल पर शुरू किया है। तो छोटे छोटे टेक्निकल पॉइंट है। सॉल्व करने का वन लाइनर तरीका, आप इधर ट्रायंगल बना लो, ये हो गया वी आर. अब आप इसमें बड़े आराम से थीटा निकाल सकते हो। तो पहले हम थीटा निकालते हैं। जो दो चीज पता है उसको रेशियो में ले लो, साइन ले लो, कॉस ले लो, टेन ले लो। जैसे मान लो ये पता है और ये पता है, तो मैंने साइन थीटा लगाया V R by V M R. अब मैंने वी एम निकाला पाइथागोरस से, under root of V M R square minus V R square, ठीक है। अब मेरे को टाइम निकालना है, तो ये टाइम यहां से यहां जाने का हो गया डी बाई वी एम, खत्म। तो इन तीन स्टेप से हम लोग कर सकते हैं नो ड्रिफ्टिंग के सवाल को सॉल्व। मस्ट है इसमें ट्रायंगल बनना और इस ट्रायंगल का कंसेप्ट आना, ठीक है ना। जिसको ये आ गया वो सवाल उड़ा देगा, वरना उड़ जाएगा। अब क्या करता हूं, ये तो हो गया मैन रिवर का केस। मैन रेन का केस इससे भी ज्यादा आसान होता है। मैन रेन के केस में, ठीक है ना, ध्यान देना, मान लो रेन इस तरीके से फॉल कर रही है, तो इस वेलोसिटी को बोलते हैं एक्चुअल वेलोसिटी ऑफ रेन, ठीक है। अब मैन यहां से चलते हुए जा रहा है और रेन को ऑब्जर्व कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, मैन की वेलोसिटी रेन को ट्रांसफर करते हैं। अब इस चलते हुए आदमी को ये रेन जिस तरफ आती हुई दिखाई देगी वो इन दोनों का रिजल्टेंट होगा। इसको हम बोलते हैं velocity of rain with respect to man. तो आपको बेसिकली ये रिजल्टेंट निकालना होता है। इसमें भी ये राइट एंगल ट्रायंगल बनना जरूरी है, ठीक है ना। तो आप क्या करेंगे, मान लो आपको वी आर गिवन है, वी एम गिवन है, थीटा गिवन है, अब आपको राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है, तो आप फट से इसके कंपोनेंट कर लो, V R sine theta, V R cos theta, horizontal वाला आपने सॉल्व किया, V M minus V R sine theta, ये हो गया वी आर कॉस थीटा, बन गया राइट एंगल ट्रायंगल। दो स्पेशल केसेस, पहला केस, या तो रेन एक्चुअली में, एक्चुअली में मतलब रुके हुए आदमी के हिसाब से वर्टिकली डाउनवर्ड फॉल करे, यानी वी आर नीचे हो। अब ये आदमी चलना शुरू कर रहा है तो इसकी वेलोसिटी हमने उठा करके इसको ट्रांसफर करी, ठीक है ना, तो ये चलते हुए आदमी को रेन आती हुई दिखाई देगी।
ये अल्फा एंगल हो गया। फट से हमने इधर राइट एंगल ट्रायंगल क्लोज किया, ठीक है ना। अब किसी भी ट्रायंगल को सॉल्व करने के लिए दो चीज़ की ज़रूरत है। मान लो आपको ये गिवन है, ये गिवन है, तो आप टेन अल्फा की आइडेंटिटी लगा के ये पता करके दे सकते हो कि रेन मूविंग मैन को किस एंगल पर आती हुई दिखाई देगी, ठीक है ना। ये हो गया तब जब रेन एक्चुअली में, यानी रुके हुए आदमी के हिसाब से वर्टिकली डाउनवर्ड आए। अब रेन अगर चलते हुए आदमी के हिसाब से वर्टिकली डाउनवर्ड आ रही है, यानी कि वी एम आर ऐसा है, ठीक है ना, सॉरी वी आर एम ऐसा है, rain with respect to moving man ऐसा है, ठीक है ना। और आप जानते हो अच्छी तरह ये रिजल्टेंट होता है, तो वी एम तो इधर ही होगा, वी आर इधर कहीं होगा। ये एंगल हमें ढूंढ के निकालना होगा। कैसे निकालेंगे? अब अगर रेन इधर आ रही है, ठीक है ना, तो हम तुरंत इसको उठा करके इधर कॉपी करेंगे। नो ड्रिफ्टिंग वाले जैसा केस हो गया। मैं इसको थोड़ा सा और इधर लिख रहा हूं, आपको अच्छे से आ जाएगा। तो हम तुरंत एक राइट एंगल ट्रायंगल ऐसे फ्रेम कर लेंगे। हमारा टास्क है ये थीटा निकालना, तो ऑब्वियसली हमें वी एम और वी आर दे रखा है। अब हमने साइन थीटा की आइडेंटिटी लगा दी, V M by V R, तो ये कंडीशन होल्ड करेगी, तो चलते हुए आदमी को रेन वर्टिकली डाउनवर्ड आती हुई दिखाई देगी। सारा खेल राइट एंगल ट्रायंगल का है। जिस बच्चे को ये ट्रायंगल, अब आप क्या करना लेक्चर के बाद ये जो चार केसेस मैंने दिए, minimum time, no drifting, stationary man के हिसाब से रेन का परपेंडिकुलर आना, चलते हुए मैन के हिसाब से रेन का परपेंडिकुलर आना, इनके ट्रायंगल आसपास के डिस्ट्रैक्शन से दूर होकर के अपने कॉपी में बनाना, ठीक है ना, दो तीन बार बनाना ताकि आपको ये क्लियर हो जाए, ठीक है ना। फिर आप इसके सवाल लगाना। ओके, अब प्रॉब्लम पर आते हैं। तो आप देख रहे हो तीन प्रॉब्लम दनादन लाइन से, ये तीनों के तीनों प्रॉब्लम बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, हर बार मैंने बताए हुए हैं, तो यहाँ पे भी बता रहा हूँ। तो फर्स्ट प्रॉब्लम ये कह रहा है तीन पर्सन है, इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर पर है और एक दूसरे को चेस करते हैं वी की स्पीड से। तो ये बताओ कितनी देर बाद ये एक दूसरे को कैच कर लेंगे, ठीक है ना। इनका ग्राउंड से पाथ कुछ ऐसा हो जाता है। ओरिजिनल प्रॉब्लम एस सी वर्मा का है, ठीक है ना, पर आपके मेडिकल के लिए ये वरदान है। आप कैसे करें, तो कोई भी दो पर्सन पकड़ लो, इसको इसको ले लेते हैं, ठीक है, ये वी इधर ये we, equilateral triangle है तो ये 60 हो गया, इसके कंपोनेंट कर लो, तो इधर आ गया we by two, इधर आ गया v root three by two. अब आप रिलेटिवली ऑब्जर्व कर लो, तो मैं इस पर बैठ गया, तो ये वेलोसिटी इसको ट्रांसफर हो जाएगी, तो ये बन जाएगा v plus v by two यानी थ्री वी बाई टू। अब कहानी ध्यान से सुनना, side of equilateral triangle x दे रखी है, तो अब हमें पता करना है ये इसको कितनी देर में मिलेगा। तो यहां से यहां तक लाने वाली वेलोसिटी कौन सी है, थ्री वी बाई टू। तो टाइम निकालने का तरीका हो गया relative distance by relative speed, तो x upon three v by two, तो रिजल्ट आ गया two x by three v. तो इतनी देर बाद ये तीनों एक जगह पर जाकर के मिलेंगे, ये इसका वन लाइन का तरीका है। अब क्योंकि ये प्रॉब्लम एक बार बताने से तो आता नहीं, इसलिए मैंने इसके और वर्जन रखे हैं। पढ़ो सेकंड वर्जन, ये कह रहा है आप चार लोग हैं, स्क्वायर के कॉर्नर पर है, चारों एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रहे हैं।
बताओ कितनी देर बाद मिलेंगे। किसी भी दो को पकड़ो, ठीक है ना, जैसे यही ले लेते हैं, एक के ऊपर बैठ जाओ और वेलोसिटी ट्रांसफर कर दो। इसी डायग्राम में करेंगे, नया डायग्राम बनाने की अपने पास फुर्सत नहीं है, ठीक है ना। अब ये वेलोसिटी इसको अप्रोच करा रही है, कंपोनेंट तो होने नहीं है किसी के, तो जो टाइम होगा वो हो जाएगा डिस्टेंस डिवाइडेड बाय जिस वेलोसिटी से अप्रोच कर रहा है, यानी एक्स बाई वी। ये इसका आंसर हो गया। Two x by three v हमारा फर्स्ट वाले का आंसर हो गया। तीसरा वाला हेक्सागन है, तो मैंने ये तीनों यहीं कवर कर दिए ताकि आपके एग्जाम में अगर इन तीनों में से कोई आता है तो आप उसको उड़ा के चले आओ, ठीक है ना। ये सब एक दूसरे की तरफ भाग रहे हैं, कोई भी दो पकड़ लो। ऑब्वियसली इस वेलोसिटी के कंपोनेंट करने पड़ेंगे, ये एंगल 60 डिग्री होता है, ठीक है ना। तो वेलोसिटी का कंपोनेंट इधर we by two आ गया, इधर अपना root three v by two बन गया। अब रिलेटिव ऑब्जर्वेशन कर लो, तो इस पर बैठ जाते हैं, ये वेलोसिटी इसको इधर ट्रांसफर हो जाएगी, तो इधर मिलेगा we by two. कैसे v by two, v minus v by two, इधर अपना वही root three v by two. अब आपको टाइम निकालना है तो वो हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो टू एक्स बाई वी। तो राइट आंसर हो गया इसका हमारा सेकंड वाला। तो अब मेरे ख्याल से तीनों में से तीनों के तीनों आपको आ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पर। ओके, देखो मैन क्रॉसिंग, तो जब भी रिवर का प्रॉब्लम आए हमेशा फोकस्ड रहो कि दो केसेस में कौन सा केस है, ठीक है ना। डायग्राम बनाओ, सवाल उड़ा दो। तो ये कह रहा है man is crossing river flowing with velocity 5 metre per second. तो रिवर फ्लो कर रही है 5 मीटर पर सेकंड से, तो we are हमारे पास है 5 metre per second. Okay, he reaches a point directly across at a distance 60 metre in 5 second. तो ये 60 मीटर का डिस्टेंस 5 सेकंड के अंदर कवर करके जाता है। His velocity in still water should be, अब देखो अक्रॉस जा रहा है यानी शॉर्टेस्ट पाथ पे जा रहा है, तो फटाफट से हम इसका ट्रायंगल बनाएंगे। तो ये हो गया we are, इधर होना चाहिए वी एम आर, ठीक है ना, ये हो गया वी एम, और ये हमने इधर राइट एंगल ट्रायंगल क्लोज कर दिया। We are का वैल्यू हमारे पास 5 मीटर पर सेकंड है, इधर से इधर 60 मीटर 5 सेकंड में जा रहा है, तो ये स्पीड हो गई हमारा डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो 60 बाय 5 12 मीटर पर सेकंड। पता क्या करके देना है इसको, his velocity in still water, यानी हमें वी एम आर निकालना है, ठीक है। तो वी एम आर अगर मैं तो कहता हूँ थीटा भी निकालना है, ठीक है ना। तो वी एम आर आप बताओ कैसे निकालोगे, सिंपल है, राइट एंगल ट्रायंगल है तो पाइथागोरस लगाएंगे। तो वी एम आर का जो वैल्यू आ गया under root of 5 square plus 12 square, final answer 30। अगर आपको ये थीटा निकालना है, आप जो मर्जी है वो लगा लो, साइन कॉस टेन, क्योंकि तीनों चीज़ पता है, ठीक है ना। तो मान लो मैंने साइन थीटा इस्तेमाल किया तो फाइव बाई थर्टीन हो गया, टेन लगाऊंगा तो फाइव बाई ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये सिंपल प्रोसीजर होता है, सिर्फ और सिर्फ 30 सेकंड का प्रॉब्लम होता है, आप आराम से एग्जाम में कर सकते हो, गिवन आपको ट्रायंगल और कंडीशन पता होनी चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखो नेक्स्ट है हमारा रेन मैन प्रॉब्लम। पहले अच्छे से पढ़ते हैं, डायग्राम बनाते हैं। ये कह रहा है to a man running at a speed of 5 metre per second, तो यानी आदमी चल रहा है 5 मीटर पर सेकंड से, ये हो गया हमारे पास वी एम, ठीक है ना। Rain drop appear to be falling at an angle of 45 degree from the vertical, यानी इस चलते हुए आदमी को ऐसे रेन आती हुई दिखाई दे रही है, ये हो गया वी आर एम 45 डिग्री के एंगल पर, ठीक है ना।
If rain drops are actually falling vertically downward then it velocity in metre per second. तो रेन ड्रॉप एक्चुअली में नीचे की तरफ गिर रही है। अब मैन की वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में ट्रांसफर करी, 5 metre per second, right angle triangle close किया, तो ये हो गया हमारे पास वी एम। अब और वी एम का वैल्यू हम जानते हैं 5 मीटर पर सेकंड, ये हमें निकालना है। कितना आसान है देखो। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में हमने टेन फोर्टी फाइव लगा दिया, तो टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होगी फाइव बाई वी आर, और यहाँ से आप वी आर की वैल्यू निकाल सकते हो 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस करते हुए चलो। रेन मैन इस रिलेटिव के सेक्शन में इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो उसका प्रॉब्लम प्रैक्टिस करके ही जाना, छोड़ के मत जाना। अब मैं चलता हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर। तो देखो मैंने रखे हैं लास्ट 5 ईयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो 2017, 18, 19, 20, 21। तो देखते हैं 17 में दो प्रॉब्लम आए थे, इससे आपको प्रॉब्लम का आइडिया लग जाएगा कि हमारे एग्जाम में किस तरीके के लेटेस्ट प्रॉब्लम आ रहे हैं। ये कह रहा है Preeti reach the metro station and found that escalator was not working, यानी ये साफ साफ इसने खुद की स्कीम बता दी कि एस्केलेटर वाला प्रॉब्लम है, डायरेक्ट उड़ा सकते हैं। She walked up the stationary escalator in T one, तो एस्केलेटर रेस्ट पर है, पर्सन चल रहा है, तो टी वन की वैल्यू हो गई D upon V M E, concept आ गया होगा, ठीक है ना। आगे on other day she remains stationary and moving escalator, then escalator take her up in time T two. तो मूविंग एस्केलेटर पर पर्सन रेस्ट पर है, एस्केलेटर सिर्फ चल रहा है, तो डी अपॉन वी ई हो गया। तो अब हमें बताना है जब दोनों मूव करें, तो यार ये तो हमें पता ही है कि इसका रिजल्ट तो T one T two by T one plus T two होता है। तो प्रॉब्लम हमारा छूते ही खत्म हो गया, राइट आंसर इसमें हमारा सेकंड वाला हो गया, ठीक है ना। तो एस्केलेटर मैन, अ, 2017 का था। और देखो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, the acceleration of particle at 2 second, तो प्रोजेक्टाइल का नहीं है, इसमें हमें एक्सेलरेशन निकालना है 2 सेकंड पर। कैसे करेंगे, तो बहुत ध्यान से तरीका सुनना है। इधर से हमारे पास एक्स की वेलोसिटी आ गई डिफरेंशिएट करके 5 माइनस फोर्टी, इधर से वाई की वेलोसिटी आ गई 10, ठीक है। तो हमेशा पहले वेलोसिटी निकाल लो। अब क्योंकि दो एक्सेस है तो वेक्टर फॉर्म लगा लो, तो 5 minus four T I cap plus ten J cap. अब एक्सेलरेशन होता है rate of change of velocity, यानी एक बार और डिफरेंशिएट करो तो 5 का डिफरेंशिएशन तो 0 हो जाएगा, तो minus four I cap zero J cap. तो एक्सेलरेशन की जो वैल्यू आ गई वो हमारे पास आ गई minus four metre per second square. तो राइट आंसर आप इसके अंदर देख सकते हो, इसमें जो राइट आंसर हो गया वो सेकंड। तो कोई बहुत हार्ड प्रॉब्लम नहीं है, आप बड़े आराम से कर सकते हो अगर आपके कंसेप्ट ऐसे क्लियर है। नेक्स्ट 2019, 18 में नहीं आया था इसमें प्रॉब्लम। अब 19 का जो प्रॉब्लम है वो ये है, the speed of swimmer in still water, again man rain आ गया, तो V M R man in with respect to river या स्टिल वाटर, ये हमें दे रखा है 20 metre per second. The speed of river is 10 metre per second, ठीक है ना। अब हमें देखना है कि कौन सा केस है, शॉर्टेस्ट पाथ है या मिनिमम टाइम वाला है, ठीक है ना। पढ़ो, If he is standing on the south bank, तो वो पर्सन साउथ बैंक पे खड़ा हुआ है, तो ये साउथ ले लो, ये नॉर्थ ले लो, okay. And wishes to cross the river along the shortest path, बस सवाल पता चल गया, शॉर्टेस्ट पाथ में जाना, फट से ट्रायंगल बनाओ, ये वी एम आर हो गया, ये वी एम हो गया, ट्रायंगल बिल्कुल सटीक होना चाहिए, इसलिए मैंने कहा घर पे प्रैक्टिस जरूर कर लेना। ये यहाँ से एंगल हो गया, करना क्या है, ये कह रहा है then angle at which he should make his stroke with respect to north, तो नॉर्थ से यानी इधर से कितने एंगल पर स्ट्रोक लगाना चाहिए, ठीक है ना, यानी थीटा निकालना है। अब क्या चीज़ पता है, ये पता है टेन, वी एम पता है ट्वेंटी, वी एम नहीं सॉरी वी एम आर पता है हमें ट्वेंटी, तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज पता है, तो साइन थीटा लगा देंगे, ये हो जाएगा वन बाई टू, थीटा हो जाएगा थर्टी डिग्री, तो थर्टी डिग्री नॉर्थ से वेस्ट की तरफ, तो थर्टी डिग्री वेस्ट हमारा राइट आंसर हो गया, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट। कितना सिंपल। तो इसलिए कहा जब आपके कंसेप्ट क्लियर है ना तो आप एग्जाम में कभी नहीं अटकोगे, आपके सवाल परफेक्ट होंगे। नेक्स्ट 2019 का पढ़ो, a person is travelling in straight line moving with constant velocity v1 for certain distance x, तो कुछ डिस्टेंस x v1 से चला, with constant velocity v2 for next equal distances, फिर अगले इक्वल डिस्टेंसेस हैं x by two x by two के, ठीक है ना, uh, v2 for next certain next equal distance, अच्छा सॉरी, तो नेक्स्ट इक्वल डिस्टेंस जो है यानी x का ही एक और डिस्टेंस है, उसमें वो v2 से चला, then average velocity v is given by, तो बहुत ही रद्दी सवाल हो गया, ठीक है ना, यानी बॉडी ने अपनी जर्नी को दो इक्वल पार्ट में ब्रेक कर लिया, तो हम लगाएंगे harmonic mean two by one by V one plus one by V two, तो इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो one by V one plus one by V two equals to two by V. अब इक्वेशन ढूंढ लो, तो इतना सिंपल प्रॉब्लम है, एवरेज स्पीड के ऊपर ये प्रॉब्लम बेस्ड था, राइट आंसर हमारा सेकंड हो गया। चलते हैं नेक्स्ट पर। ट्वेंटी में, ट्वेंटी में प्रॉब्लम आया है, ये तो बहुत ही ज़्यादा रद्दी प्रॉब्लम था, ट्वेंटी का पेपर वैसे भी आसान था। तो प्रॉब्लम आया है कि ball is thrown vertically downward with a velocity of twenty metre per second, तो ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से यहाँ से बॉल को थ्रो कर दिया गया, ठीक है ना, from the top of the tower, H height का ले लेते हैं, and ball reaches ground with speed eighty metre per second, eighty metre per second से यहाँ पर पहुंची, the height of the tower, third equation v square बराबर u square plus two g h, खत्म खेल, ठीक है ना। माइनस क्यों नहीं आया, क्योंकि जी भी नीचे और एच भी नीचे, और नीचे जाने पर स्पीड बढ़ती है, ठीक है ना, तो प्लस टू जी एच हो गया। तो v की वैल्यू होगी, इसको मैं सॉल्व कर रहा हूँ, eighty square minus twenty square equals to two into ten into h, ठीक है ना। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, कैसे, अगर स्क्वायर करने का मूड नहीं है, a minus b a plus b लगा लो, तो sixty into hundred equals to two into ten into h, ठीक है, काम खत्म हो गया। ये यहाँ से कैंसिल हुआ और एच की जो वैल्यू मेरे पास आ गई दैट इज थ्री हंड्रेड मीटर। तो राइट आंसर आप देखो इसका, इसका राइट आंसर हमारा सेकंड। तो मेरे ख्याल से अब आप सारे प्रॉब्लम KINEMATICS के कर सकते हो, अटकोगे नहीं, हर एक चीज़ मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट 21 का प्रॉब्लम ये भी यहाँ रखा हुआ, हालांकि ये मिक्स्ड प्रॉब्लम है, डरने की जरूरत नहीं, ये भी उड़ाएंगे। ये कह रहा है particle moving in a circle of radius R with uniform speed takes time T to complete one revolution. तो इससे क्या मिला कि सर्कल के अंदर एक रिवॉल्यूशन लेने में टी टाइम लगा, तो हमें पार्टिकल की स्पीड पता चल गई two pi R by T, सही है। तो बेसिकली ये फर्स्ट लाइन स्पीड के लिए दे रखी थी, बड़े आराम से लाइन, ये इस लाइन से हमने मतलब निकाल लिया। कह रहे if this particle were projected with same speed at an angle theta, तो सेम स्पीड से थीटा एंगल पर प्रोजेक्ट कर दें, प्रोजेक्टाइल का सवाल आ गया। Then maximum height attained is equals to four R, ठीक है ना। तो आर रेंज नहीं है भाई, आर रेडियस का टर्म है, तो four times radius of circle है। पता चले यहाँ धोखे में आ गए, वो फोर आर ले लिया, आर टेन थीटा बराबर फोर एच लगा दिया ना, तो एच की वैल्यू फोर आर है। तो हमें एंगल ऑफ प्रोजेक्शन निकालना है, वो भी इन सब के टर्म में। तो एच दे रखा है, फॉर्मूला लगाया U square sine square theta by two G, कितना आसान है देखो। तो ये आ गया टू जी एच, एच की जगह मैंने फोर आर डाल दिया, नीचे आ गया यू स्क्वायर, यू की जगह ये डाल दिया four pi square R square T square equals to sine square theta. Simplify कर लेते हैं, तो फोर से फोर तो कैंसिल हो गया, ठीक है ना। रिजल्ट में एक आर से आर भी कैंसिल आउट हो गया, तो two G T square by pi square R, इसका अंडर रूट, ठीक है ना, इक्वल्स टू साइन थीटा। तो theta equals to sine inverse, अब पावर हाफ में ले जाना है तो two G T square by pi square R की पावर हाफ। अब आप आंसर मिलाओ, कॉस वाले तो हटाई दो, साइन वाले चेक कर लो, तो two pi square R, two G T square, तो ये तो हो नहीं सकता, ये ऑप्शन ही दिख रहा है, two G T square by pi square R की पावर हाफ, यानी राइट आंसर हमें मिल गया, and that right answer is four. मुश्किल नहीं था भाई, ठीक है ना, बस खाली थोड़ा सा प्रैक्टिस का खेल था और इतनी भी कोई खतरनाक नहीं थी, हाइट के फॉर्मूले के ऊपर ही बेस था, आपको कर लेना चाहिए था, ठीक है ना। तो इस तरीके के प्रॉब्लम आपको आने चाहिए। ट्वेंटी वन का एक और प्रॉब्लम, ये भी प्रॉब्लम लोग चिल्ला रहे थे बहुत हार्ड बहुत हार्ड, तो आराम से कर सकते हैं इसको। कह रहा है car start from rest and accelerate at four metre per second square. तो ये कार रेस्ट से स्टार्ट होती है, एक्सेलरेट करती है फोर मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, sorry five metre per second square से। आफ्टर फोर सेकंड, अब फोर सेकंड बाद ये कार यहाँ पहुंची, ठीक है ना। तुरंत हमने इसकी स्पीड लिख ली, कैसे, you plus ए टी से, तो स्पीड आ गई ट्वेंटी मीटर पर सेकंड। फटाफट देख सकते हो उसको। Next, a ball is dropped out of window, a person is sitting in the car, what is the velocity and acceleration of ball at t equal to six second. तो यहां से हमने बॉल ड्रॉप कर दी। अब देखो बॉल ड्रॉप कर दी तो अब बॉल का कार से कोई लेना देना नहीं है, ये मान लो बॉल है, तो बॉल के पास भी जो स्पीड होगी वो यही होगी, यानी बॉल की इनिशियल स्पीड ट्वेंटी मीटर पर सेकंड हो गई। बॉल फ्रीली फॉल करेगी, ठीक है ना, पर डायरेक्ट नीचे नहीं जाएगी, इस तरीके से ये पैराबोलिक पाथ फॉलो करेगी। अब हमें पता करना है सिक्स सेकंड पर क्या स्पीड और क्या एक्सेलरेशन है। देखो एक्सेलरेशन तो पता है जी के बराबर है, सही है, तो आंसर में जी तो होना चाहिए। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, यही हो सकता है।
मतलब सॉल्व भी नहीं किया और डायरेक्ट आंसर दे दिया मैंने उठा करके। तो एक्सेलरेशन तो जी के बराबर होगा, इससे मेरा को बिना सॉल्व करे आंसर पता चल गया, यही होना चाहिए। बाकी आगे देख लेते हैं। तो सिक्स सेकंड पर, यानी यहाँ से दो सेकंड बाद, तो यहाँ से यहाँ तक आने में इसको दो सेकंड लगे। तो इधर वेलोसिटी होगी एक्स वाली, वो तो कांस्टेंट रहती है, और इधर वेलोसिटी होगी वाई वाली, इसकी इक्वेशन होती है जी टी, ठीक है ना। तो जी, अब ये कौन सा टाइम है, ये यहाँ से यहाँ तक का टाइम है, यानी टू सेकंड, तो ट्वेंटी मीटर पर सेकंड आ गया। तो नेट स्पीड हो गई इन दोनों का रिजल्टेंट ट्वेंटी रूट टू। तो राइट आंसर आपके सामने ही है, वो मैंने पहले ही बता दिया था। तो ऐसे स्मार्ट वर्क करके भी आप आंसर दे सकते हो, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से अब आपने KINEMATICS, प्रोजेक्टाइल, रिलेटिव और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो भी आए हुए थे वो आपने देख लिए। अब क्या करना है, टिप्स एंड ट्रिक्स वाले सेक्शन से चीज़ें कवर करनी है जो आपके KTS BATCH में मैंने इंक्लूड करी है। Important प्रॉब्लम मैं हाईलाइट करके दे रहा हूँ, कौन से मैच द कॉलम तो ज़रूर आपको करके दे रहा हूँ। तो आपको टेस्ट सीरीज में ध्यान रखना है, 50 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज है, ठीक है ना। उसमें मैच द कॉलम है, स्टेटमेंट टाइप के प्रॉब्लम है, और जो Important प्रॉब्लम है मैं आपको अब हाईलाइट करके दे रहा हूँ, ठीक है ना, लिख करके दे रहा हूँ कौन से आपको सॉल्व करने हैं। तो KINEMATICS के कंसेप्चुअल और एडवांस टेस्ट से आपको ये स्पेशल प्रॉब्लम जो मैं बताने वाला हूँ वो सॉल्व करनी है, फिर प्रैक्टिस शीट लगानी है, आपका चैप्टर 100% परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलो देखते हैं आप कौन से Important प्रॉब्लम है। तो देखो ये वो लिस्ट ऑफ Important प्रॉब्लम है जो आपको NEET Physics Kota की टेस्ट सीरीज के KINEMATICS वाले टेस्ट से करने हैं, ठीक है ना। तो मैंने कंसेप्चुअल टेस्ट और एडवांस टेस्ट दोनों के प्रॉब्लम्स मार्क कर दिए हैं। इसके अंदर न्यू पैटर्न टेस्ट के हिसाब से 50 क्वेश्चन है ऑब्वियसली, और मैच द कॉलम और, अ, स्टेटमेंट बेस्ड मैंने मार्क कर रखे हैं। ध्यान रखना मैच द कॉलम हमें अपनी स्ट्रेंथ बनाना है, ठीक ना, वीकनेस नहीं। तो इसलिए मैंने जो मैच द कॉलम मार्क करे हैं उनको ज़रूर करना, और जैसी टेक्निक मैंने बताई है उस टेक्निक से आप उसको फॉलो करना। तो न्यू पैटर्न के हिसाब से आप बिल्कुल परफेक्ट हो जाओगे, और जैसे क्वेश्चन ये मैंने दिए हैं वैसे ही मिलते जुलते आपके एग्जाम के अंदर आने हैं। तो I don't think कि इसको करने के बाद KINEMATICS में आपका कुछ पोर्शन बाकी रहेगा। तो अच्छे से प्रैक्टिस करो, अच्छे से टिप्स एंड ट्रिक्स का सेक्शन देखो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर आपका है एनएलएम और फ्रिक्शन का। Thank you so much.